आप तो kargil war मेडल पहनते हो, विजय स्टार, बट नेवी साला जहाज लेकर कैसे पहुंच गया वहां पर हिल पे, you know, that is the understanding of people कि जो भी छह लोग थे वो लोग, उनकी आंखें निकाल दी, उनके पूरे दांत तोड़ दिए, बत्तीस दांत, उनके बदन पर दो सौ से तीन सौ सिगरेट के बट्स के मार्क थे हर एक बंदे का, एंड इवन जेनिटल्स जो है वो वो तक काट दिए।
हम्म। हाँ, हाँ, हाँ। राइट।
That was the inhuman thing they did.
Inhumanity का पूरा।
वो जो टेररिस्ट या जो भी है उनको मालूम नहीं है कि हम कितने बड़े हरामी हैं करके, हम कितने बड़े टेररिस्ट है, they don't know.
<laughs> Hmm.
Admiral Sushil Kumar was very clear कि दुनिया को अनाउंस कर दो we are here, and nobody expected Indian Navy will do this.
हाँ।
Suddenly ये team is sending proposal for huge containers of डब्बे डब्बे कॉन्डम्स का।
कॉन्डो।
तो फिर यहाँ साले नेवल हेडक्वार्टर्स में परेशान, ये लोग क्या करने भेजा, कर क्या रहे लोग करके ना, <laughs> दे स्टार्टेड आस्किंग कि bastards what are you doing करके, you know.
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और स्वागत है आपका आज के इस नए podcast में। आज हमारे साथ एक बहुत ही special guest lieutenant commander Vijay Nair sir. ये एक ट्रू नेशनलिस्ट है एट हार्ट और इन्होंने kargil war में सर्व किया है ऑपरेशन तलवार में। So he belongs to the navy community और ये एक बहुत ही अच्छा पर्सपेक्टिव शेयर करेंगे kargil war के बारे में, इंडियन इंडिपेंडेंस के बारे में। And he is also a marathoner, so he is actually a double marathoner जो कि 89 किलोमीटर्स की running at one go. So बहुत ही इंस्पिरेशनल फिगर है। आज हम बात करेंगे और एक पर्सपेक्टिव जानने की कोशिश करेंगे about his life. So thank you for coming sir. Sir, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं लाइक हमारे मेन टॉपिक से। Like you have served as a veteran in operation Talwar, Kargil war. तो क्या आप उस टाइम के एक एक विजन आप दिखा सकते हैं ऑडियंस को कि वो टाइम पे सिचुएशन कैसा था? It was a high stress situation.
Correct,
Pakistan हम पर हावी हो चुका था पूरी तरीके से, एंड लाइक वो टाइम पे तो जितने भी अच्छे डिसीजन मेकर्स हैं सब बहुत स्ट्रेस में आ जाते हैं और इम्पल्सिव डिसीजंस लेने लग जाते हैं।
correct, correct.
So how was the situation that time?
सुना, सो जो भी जो भी हमें सुनेंगे मैं उनको एक पर्सपेक्टिव देना चाहूँगा कि kargil war क्यों kargil war कहा गया फर्स्ट ऑफ ऑल, लेकिन असली में वो kargil war है नहीं, you know.
Hmm, okay,
तो एक एक अच्छा पर्सपेक्टिव दूंगा उसका, फिर मैं आपको बताऊंगा कि नेवी, एयरफोर्स सभी का it was a tri services war, वो हमेशा ट्राई सर्विसेज वॉर रहा है।
okay,
लेकिन क्या हुआ कि ये पहला ऐसा वॉर था जहाँ की media was in full form, पहला टेलीवाइज्ड वॉर था you know india के पर्सपेक्टिव से।
हाँ, हम्म,
तो फिर जो पत्रकार थे या जो मीडिया वाले थे वो they were always showing Kargil Kargil Kargil, because maximum जो वॉर हुई वो कारगिल नाम के एक जगह पर हुआ, एक सेक्टर पर, तो इसलिए उसको फेमसली kargil war कहते हैं।
हम्म, हम्म,
Now coming to the background, ये वॉर क्यों हुआ, you know, वो जानना बहुत ज़रूरी है।
98-99 का जो दौर था, तो यू नो हम एक कंट्री है, भारत इज़ अ कंट्री जो हम लोग बहुत अच्छे हैं, हम सबको अपना जो भी आता है हम उसे गले मिला लेते कि चाहिए और विश्वास कर लेते हैं।
हाँ। हाँ।
98-99 के दौरान हम चाहते थे कि पाकिस्तान से पीस कीपिंग हो और हम वो बोलते हैं ना, वो दिशा में हम जा रहे थे कि अमन की आशा।
हम्म। अमन की आशा। हम्म
तो आपको याद होगा कि बड़ा फेमस इंसिडेंट था कि लाहौर बस जिसको बोलते हैं, अटल बिहारी वाजपेयी जी जो हमारे प्राइम मिनिस्टर थे, one of the best prime ministers, great person.
हम्म। हम्म।
तभी एक ऐसा माहौल हुआ कि हम पाकिस्तान में जाएंगे, लाहौर में, वेरी फेमस लाहौर बस जिसको बोलते हैं, अमन की आशा, गले मिलेंगे and all those things you know.
हाँ। हाँ।
तो एक एक टोली गई हमारे यहाँ से क्योंकि वो, वो सेक्टर खुला तो लाहौर में गए बस से, और तभी you know Pervez Musharraf थे, आर्मी के जो देखरेख कर रहे थे परवेज़ मुशर्रफ, और Nawaz Sharif was the prime minister of Pakistan.
हम्म। जनरल। hmm.
सब कुछ एक तरफ से वो भाईबंदी चल रहा था, गले मिलना, नेशनल न्यूज़ एंड बट दूसरी तरफ से आर्मी बिल्टअप चल रहा था, you know.
हम्म। टेंशन्स।
तो परवेज़ मुशर्रफ, तो क्या होता है ना कि विंटर के टाइम एक ट्रीटी होती है, पैक्ट होता है कि एक सर्टन एरिया होता है कि india पाकिस्तान का जो एलओसी एरिया या बॉर्डर एरिया, वहाँ पर बर्फीले पहाड़ जहाँ पर है, तो एक अनमैंड एरिया होता है, you know.
हम्म। हम्म।
Unmanned area यहाँ है कि पाकिस्तान भी वहाँ से आएंगे, india वाले यहाँ से है।
हम्म।
तो जब विंटर इतना ज़्यादा होगा कि वहाँ पर इनह्यूमनली पॉसिबल नहीं है, लोग रह सकते हैं ये करके, but they had a treaty कि हम भी वापस चले जाएंगे ये टाइम पे, तुम भी वापस चले जाओ।
हाँ।
और ये हर साल होता है।
ओके।
उस साल भी you know लाहौर बस हो रहा था, गले मिल रहे थे, हम तो वापस आ गए, बट वो स्मार्टली वहीं रह गए।
हम्म। हाँ।
और वो रहते रहते उन्होंने अपना बिल्टअप चालू कर दिया, जो नॉर्थ फ्रंटियर जो पाकिस्तान का, जैसे हमारे यहाँ रेजिमेंट होता है, उनका जो नॉर्थ फ्रंटियर ये थे, उन्होंने बिल्टअप चालू कर दिया।
हम्म। हाँ। ओके।
और कहीं हमारी इंटेलिजेंस की फेलियर भी थी कि हम वो भाप नहीं पाए, और वो चलता रहा, you know.
हम्म।
And वो लोग ने इतना स्ट्रॉन्ग बिल्टअप कर लिया था वहाँ पर, उन्होंने वो जो पहाड़ी थी वो पूरा ऑक्यूपाई कर लिया, बिकॉज उनके लिए वो स्ट्रेटेजिक था।
हम्म।
वहाँ से स्ट्रेट आपका नेशनल हाईवे दिखता है कि अगर आप वहाँ अगर आपने ऑक्यूपाई कर लिया, आप आपका जो नेशनल हाईवे है जो लेह लद्दाख को कनेक्ट करता है, आप वहाँ को ब्लॉक कर सकते हो, you know.
हम्म। हम्म। हम्म।
इंटेंशन वो था, और धीरे धीरे इंटेंशन ये था कि पाकिस्तान को अंदर घुस जाएंगे, whatever they had plan. Pervez Musharraf was very very clear.
हम्म।
अब यहाँ पर हम सो गए, अब क्या हुआ कि वहाँ you know जो पहाड़ों में या बॉर्डर एरियाज़ में वहाँ के जो लोकल्स होते हैं वो आर्मी जो इंडियन आर्म फोर्सेस है, आर्मी स्पेशली आर्मी या बीएसएफ या जो भी होगा वहाँ पर, दे फॉर्म एन इंटेलिजेंस, उनके आँख और कान होते हैं।
ओके। हाँ। हम्म, राइट। हाँ।
तो वहाँ के जो चरवाहे थे, शेपर्ड्स, वो जब यू नो डेली रूटीन अपना कर रहा था तो वो कुछ लोगों को ऐसे देखा कि बोला यार ये तो यहाँ के नहीं है, जूते पहने हैं, ऊपर से फिरान वगैरह डालकर कपड़े डालकर, पर नीचे आर्मी का जूता है या यू नो समथिंग डिफरेंट।
आर्म्ड मैन। हाँ। हाँ।
तो ये भाग भाग के आए indian army का जो वहाँ पे जो भी यूनिट था उसके पास आए कि बोला कि साहब कुछ तो गड़बड़ है, यहाँ पर कुछ लोग हैं जो यहाँ के नहीं है, नॉर्मल नहीं है, है ना?
हाँ। हलचल हो रही है कुछ। हम्म। हम्म।
तब indian army को जब पता चला तो उन्होंने बोला कि ठीक है, ऐसे बहुत सारे इंटेलिजेंस आते आते रहते हैं। So they sent first set of people यहाँ से, एक you know very he is my incidentally my batchmate, batch equivalent, lieutenant Saurabh Kalia बोल के, सौरभ को भेजा और पांच उनके टीम मेंबर्स को कि आप जाके देख लो पेट्रोलिंग, ये बंदा कुछ बोल रहा है, आप जाके देख लो क्या है करके।
ओ। हम्म। हम्म।
तब सौरभ <coughs> और उसकी जो टीम गई, वो लोग पेट्रोलिंग को गए और उन्हें उन्होंने धर पकड़ लिया, They caught them.
हाँ।
And situation ये था कि जब अगर मैं बताना चाहूँगा तो आज भी वो दर्द है ना, तो कभी-कभी ऐसे सोचते हैं ना कि यार हम सब एक अखंड भारत का हिस्सा थे, India, Pakistan and you know Afghan and all.
राइट।
हो सकता है एक ऐसा टाइम दौर आए कि हम फिर से एक हो जाए, बट कुछ कुछ इंसिडेंसेस है दिल में कि आपको कभी एक होने नहीं देगा। ये पर्सनली मेरा पर्सपेक्टिव है, बिकॉज सौरभ और उसके लोगों को उन्होंने ऐसे ट्रीट किया, बिकॉज सी जब प्रिजनर ऑफ वॉर, जब ये तो वॉर भी नहीं था, जब प्रिजनर ऑफ वॉर आप बन के जाते हो तो एक आपका एक there is an agreement, you know Geneva pact जिसको बोलते हैं, कि आप उसके हिसाब से आपको रिस्पेक्ट देते हैं।
इनह्यूमनली। राइट। रिस्पेक्ट होता है। हाँ।
If I am an officer from the arm forces, मुझे ऑफिसर जैसी ट्रीट किया जाएगा, यू नो मेरा जो ठीक है, I am प्रिजनर, पर्सनल कुछ नहीं है, ही इज ऑल्सो डूइंग अपने कंट्री के लिए, मैं अपने कंट्री के लिए, आपने पकड़ लिया तो।
yes. हाँ, ये पर्सनल कुछ नहीं है, वो ही वाज डूइंग सर्विस, his धर्म, हिज रोल।
बट आपको नहीं पता होगा कि सौरभ के साथ what they did was they removed all, जो भी छः लोग थे वो लोग, उनकी आंखें निकाल दी, उनके पूरे दांत तोड़ दिए, बत्तीस दांत, उनके बदन पर दो सौ से तीन सौ सिगरेट के बट्स के मार्क थे हर एक बंदे का, पैर तोड़ दिए, हाथ तोड़ दिए, उंगलियां काट दी, एंड इवन जेनिटल्स जो है वो वो तक काट दिए। That was the inhuman thing they did पूरा।
इनह्यूमैनिटी का पूरा।
अब सौरभ का पता नहीं चल रहा था हमें, तो वी सेंट द नेक्स्ट, जो अगला दस्ता था, कैप्टन अमित, अमित भारद्वाज और कुछ बाईस तेईस लोग गए थे।
हम्म।
जब ये भी जाके देखे तो जब अमित वहाँ जाकर देखा कि यार ये तो माजरा अलग ही है, and there are some five hundred six hundred people वहाँ पर।
हम्म।
तब as an officer from the Indian Army, अब Amit, you know when we say कि यंग 22 23 इयर्स जो kargil war जिन्होंने जीता, अमित ने क्या किया, देखा कि हमारा बचना मुश्किल है, यहाँ पर 600-700 लोग थे।
हम्म।
अमित ने क्या किया, अमित और एक जो उनके साथी थे, उन्होंने बोला कि हम यहाँ रुकेंगे, हम इनको रोकते हैं, आप लोग चले जाओ, जो बाकी के 20 लोग थे, आप लोग जाओ जितने जल्दी हो सकते, पिछले यूनिट को रिपोर्ट करो कि यहाँ माजरा कुछ अलग है करके।
हम्म। ओके। हाँ।
And then Amit fought, Amit and this two guys fought 700 people, you know.
ओहो।
And ऐसे था कि अमित भी fell in line of duty, both of them. उनका जो पार्थिव शरीर जब मिला, that was 56 days later, बर्फ में धंस गया था।
हम्म।
That was the सो जब indian army को पता चला कि माजरा कुछ अलग है, तब फिर as a nation Atal Bihari Vajpayee ji and you know arm forces के जो चीफ थे, तब हमें लगा कि अब घुसपैठ कुछ अलग लेवल का हो गया।
राइट।
एंड फिर जब सौरभ का जब वी गॉट हिज बॉडी और उसका जो कंडीशन देखा, तब हमने वो कसम खाई थी कि पहला गोली तुमने चलाया, लास्ट गोली कब चलेगी वो हम डिसाइड करेंगे करके।
बदला लेंगे। हाँ, आखिरी हम चलेंगे। हाँ।
And that was the announcement of Kargil war.
हाँ।
ये इसका बैकग्राउंड है, you know. And Kargil war जब हुआ, फिर यू नो स्ट्रेटेजिक लेवल पे मीटिंग होते हैं। If I am not wrong, George Fernandes was the defence minister then. तब हमने डिसाइड किया कि this would be a tri services war.
हम्म।
See movie में, uh, जैसे आपने कहा ना कि मूवी में सब हम क्या दिखाते कि army army army, you know, though I am from navy, थोड़ा मैं बायस रहूँगा, but it was not about only army, it was about army, navy, air force, right, tri services.
हाँ, right. हाँ। Tri services.
जब वो मीटिंग हुई, uh, जब यू नो मिनिस्ट्री और हमारी जो फौज है that is always dependent on the political decision, unlike Pakistan.
हम्म। हम्म। हाँ, हाँ।
नहीं तो आज क्या होता कि हम हम लोग गवर्नमेंट को ओवरटेक कर लेते हैं यहाँ भी। It it is very easy to do that because we have power, everything, but we follow a system, we follow constitution.
एग्जैक्टली जैसे पाकिस्तान में हो रहा है। हाँ, power,
तो जो भी पॉलिटिकल, आज बीजेपी होगी तो कल कांग्रेस होगा, तब you know whenever whoever comes we are political will के ऊपर है।
political will के ऊपर।
That is how the system should be.
हम्म।
तब उन्होंने डिसाइड किया कि जब you know high level meeting हुई, so navy was the first to support, saying कि फुल फ्लेज वॉर में जाते हैं।
हम्म।
एडमिरल सुशील कुमार थे तब, and that's how the war began, you know. And फिर तो Kargil war was, it was totally on the will power of that 22 23 years old average age जो कारगिल में जो सोल्जर्स लड़ रहे थे, average, if you take the average age was 23 24।
हाँ। ओहो हो।
जब हम बोलते हैं ना देश 22 साल वाला क्या देश चलाएगा, तो 22 साल वाले ने ही सब कुछ किया।
हाँ। हाँ।
We lost 547 soldiers, you know, officers, jawans, air force के कुछ ऑफिसर्स एंड ये।
हम्म।
And we were some thousand plus injured in that war.
Hmm,
And वो वॉर ऐसा था ना, practically impossible to win, Practically impossible, because आप एक पहाड़ पे बैठे हो, पाकिस्तान हो, आप पहाड़ पे बैठे हो, पहाड़ से आप पत्थर फेंक रहे हो, बोल्डर्स मार रहे हो, प्लस आप बंदूकें चला रहे हो, and for you to you know counter that from नीचे से ऊपर आपको जाना है।
right, right. हम्म, counter that. हाँ, यस,
आप एक 22 साल का ऑफिसर हो, लेफ्टिनेंट या captain. So you know I was 22 years old when we come to the later part of story. आपको मोटिवेट करना है लोगों को कि आपको वहाँ जाना है और आपको मालूम है कि बहुत लोग जाएँगे इसमें।
हाँ, बहुत लोग मरने वाले हैं।
एंड वो जो सोल्जर्स भी हमारे जो भारतीय फौज की जो सोल्जर्स है, they are ultimate motivated, you know.
हम्म,
हम बोलते हैं ना कि टेररिस्ट अगर इतने मोटिवेटेड है, वो तो एक अलग तरीके से मोटिवेशन है।
हाँ, मोटिवेटेड है, राइट।
तो हम बोलते हैं ना कि हाँ, यहाँ के लोग तो इतने मोटिवेटेड है कि अगर वो चाहे तो बहुत कुछ कर सकते हैं, बट वी, हम लोग एक डिसिप्लिन, एक कल्चर में पले हुए हैं।
हाँ, हाँ,
So this was a beautiful quote said by one of my dear friend major Samar Toor बोल के एक podcast में उन्होंने कहा, so I am taking this from him कि अगर हम अगर आ गए उतर गए तो फिर तो हम टेररिस्ट तो कुछ भी नहीं है हमारे सामने।
हम्म, हाँ,
सो दिस गाइस, ये लोग पूरे ऊपर चढ़े, उसके ऊपर से गोलियाँ आती रही, बहुत लोग गिरे, बहुत लोग मरे, and still we captured that.
hmm, hmm,
We so incidentally, since today we are speaking, today is the birth anniversary of one of the greatest Kargil war heroes, uh, legendary Captain Vikram Batra, Paramvir Chakra.
yes, hmm,
You know, वो शेरशाह मूवी में देखा होगा।
hmm,
And that is what happened.
yes,
अब वॉर में क्या होता है ना कि बहुत सारी स्टोरीज है जो आती हैं बाहर, अ, जो you know thanks to media and दिल मांगे मोर, बत्रा सर बोले थे, बहुत सारी ऐसी स्टोरीज है which would be equally great, but वो आती नहीं है बाहर, you know.
हम्म, हम्म, राइट, नहीं आती है।
So that was the Indian Army for you and, uh, the Kargil war, how we won. हमने ये पूरे वॉर में, uh, आर्मी के पर्सपेक्टिव से, uh, जैसे जो सौरभ के साथ नहीं होना चाहिए था, जब हमने पाकिस्तानी, uh, सोल्जर्स को कैप्चर किए, प्रिजनर ऑफ वॉर बनाए, हमने तो इतना इज्जत दिया कि यू नो उनके जो फॉलन सोल्जर्स थे उनको हमने प्रॉपर टाइप दफनाया भी, सारों को proper type, we gave them a burial, Pakistan का फ्लैग लगाया वहाँ पर उनके उस पर, so that they die a national hero, you know, end of the day they are also soldiers.
हम्म, हम्म, hmm, हम्म, हम्म, right, Right,
तो ये Kargil war was from the perspective of army.
हम्म, हाँ,
अब navy, you know why it is a tri services war. तो जब कारगिल वहाँ चल, see Kargil war when we say it is called operation Vijay, it is not Kargil war.
हाँ,
And वो Kargil was, Kargil was one sector, ऐसे बटालिक था, द्रास था, वहाँ पर लद्दाख ओ लेह में वहाँ पर हो रही थी war. So it was Various places, you know, it was a umbrella called Operation Vijay.
Operation या Okay.
And Kargil में बहुत ज़्यादा हो रहा था, इसलिए everyone remembers it as Kargil war.
Kargil war, right. और कारगिल सबसे सबसे हार्ड सिचुएशन भी था, मतलब ओवरकम करने के लिए, because of that disparity between the troops.
Exactly, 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 exactly. And then वहीं पे air force was operating, and air force ने जो अपने ऑपरेशन को नाम दिया था, it was called operation Safed Sagar.
Hmm.
Okay, so Operation Vijay is an umbrella.
Okay.
Army was fighting as Operation Vijay, Air Force was fighting as Operation Safed Sagar, and then comes the Navy.
हाँ। hmm.
Navy was fighting it as Operation Talwar.
Talwar.
Now Talwar में नेवी का क्या रोल?
hmm.
लोग मुझे पूछते हैं ना, किसने यू नो लाइक यूट्यूब वगैरह पे कमेंट आता है कहीं पे, अरे आप तो kargil war मेडल पहनते हो, विजय स्टार, बट नेवी साला जहाज लेकर कैसे पहुंच गया वहां पर हिल पे, you know, that is the understanding of people कि बिकॉज मैं ब्लेम नहीं करूंगा उनको, उनको knowledge नहीं है ना, you know.
हम्म। हाँ, हाँ, हाँ। राइट। हाँ। Right.
So, so what navy did, so when, when you see Pakistan, when we go for a war against a country, and, uh, predominantly earth is a what, जहाँ पर water ज़्यादा है, right?
या Maximum percentage seven.
So every country is surrounded by sea, and then Pakistan has got this huge port, Karachi है, मरकाम पोर्ट है, जो भी आगे है.
Yes. Hmm.
So our role for Navy was कि सारा जो ट्रेड होता है कोई भी कंट्री में, it is through the merchant vessel, merchant navy जिसको बोलते हैं ना.
Right. हाँ।
मर्चेंट का मतलब है ट्रेड, यू नो, वो जहाज़ों में जैसे रोड पे गाड़ियाँ चलती है, ट्रक्स चलते हैं, ऐसे पानी में जहाज़ें चलती है बड़ी बड़ी.
ट्रेड। हाँ।
सो ये लोग क्या करते हैं ना, अंदर लॉजिस्टिक्स लाते हैं, खाना, यू नो, इम्पोर्ट के जो होते हैं, वेपनरीज, बहुत सारे trade items, everything come inside Pakistan, और जो वहाँ ग्रो होता है वो बाहर लेके जाते हैं, यू नो, दूसरे कंट्रीज के.
हाँ। Commercial items and all that. Hmm.
That's how the trade happen. तो नेवी ने क्या किया, नेवी ने बोला कि हम ये रूट ही ब्लॉक कर देंगे इनका, साला कुछ अंदर जाने नहीं देंगे, कुछ बाहर आने नहीं देंगे करके.
हाँ। हम्म।
And we were 33 ships, 33 war ships at the mouth of Karachi.
हाँ।
So when you see Karachi, Gujarat से ओखा पोर्ट से it is like what 26 nautical miles कुछ है.
ओहो! बस।
हाँ, for us it's that Karachi port, that would be रफली what one, one and half hours का ये होगा.
okay. हाँ। हाँ, ट्रैवल।
And you can actually see एक पर्टिकुलर पॉइंट से वहाँ का लाइटें भी दिखती है, you know, that is how close we are.
okay. हाँ।
So we were 33 ships in that water and we announce, ऐसा भी नहीं कि हम चुप्पी में बैठे थे.
हम्म।
Admiral Sushil Kumar was very clear कि दुनिया को अनाउंस कर दो, we are here, you know, we are here, whatever geopolitical situation जो भी होगा, कि boss you can not mess around with us, अब हम आ गए करके.
हाँ। हम्म। हम्म।
एंड देन Idea was to attack Karachi, जैसे 71 में किया था, to attack Karachi and block everything, and if not we will block any ship coming into this.
हम्म।
तो मर्चेंट शिप्स को हमने बोल दिया कोई अंदर आएगा नहीं पाकिस्तान में, you know, आएंगे तो we will, we will hit you types in this water because we are at a war.
हाँ।
तो हमने उनका सब कुछ रोक दिया अंदर।
हम्म।
And there was a North Korean ship which was carrying weapons, parts of missiles and other thing, उनको हमने अरेस्ट किया। तो ऐसे बहुत सारा हुआ। सो पाकिस्तान में Pakistan navy had issued a notice to all the ship, जो सिग्नल्स होते हैं ना, कि आप कोई भी बाहर मत रहो, you just come inside the port and hide, don't go out, नहीं तो ये पागल है ठोक देंगे करके।
हम्म। hmm.
They have come with that intention.
hmm.
And Pakistan में disturbance was going on, internal disturbance भी चल रहे थे, टर्मोइल्स हो रहे थे तभी। And nobody expected Indian Navy will do this.
हाँ।
And we were just short of one day, you know. See, as I said, पहले भी मैंने कहा कि पॉलिटिकल uh, विल होता है कि, you know, and war is destruction.
right.
अगर हम वॉर पे जाते तो probably they would have, and they were always playing that nuclear card कि हम न्यूक्लियर कंट्री है, हम कुछ भी अगर हमें छेड़ दो तो बटन पे हाथ रख दिया, हम पूरा india को ये कर देंगे करके, दिल्ली पे या मुंबई पे।
यस। हाँ। हाँ। बस बटन पे हाथ रखा हुआ है, बस। हाँ, दिल्ली पे, मुंबई पे नजर है, ये है। <laughs> सब I think Pervez Musharraf was only the person who was saying like कि बटन पे हाथ है, दिल्ली निशाने पे, मुंबई निशाने पे।
तो हमने बोला कि देखते हैं Pervez Musharraf, एग्जैक्टली एग्जैक्टली एग्जैक्टली। तो हमने टू फोल्ड कर दिया, एक तो हम पाकिस्तानी वाटर में थे वहाँ पर, और दूसरा हमने यहाँ अपने एसेट्स को सब गार्ड करना चालू कर दिया, because that is also one of the roles of navy, right.
हम्म, हम्म, हम्म।
तो हमने जो बॉम्बे हाई या जो भी जहाँ जो इंपॉर्टेंट एसेट्स थे, we started guarding it, because what happens कि you can not under estimate, किसी को प्रेडिक्ट भी नहीं कर सकते, अंडर एस्टिमेट भी नहीं कर सकते।
You can not predict. हाँ, अंडर एस्टिमेट। हम्म।
So later when we come, so there are marine commandos.
Hmm.
Pakistan also have got marine command. So one of the roles of marine commandos are कि वो सी अटैक करे, यू नो, पानी के अंदर से आए, अपने एसेट को कुछ लगा के चला जाएगा, मालूम भी नहीं पड़ेगा।
हम्म।
So we had to protect ourself from that.
hmm.
At the same time we have to be offensive at that particular part.
Offensive.
But वही हुआ कि by the time Pakistan realise, आप बिलीव नहीं करोगे, वो कंट्री में सिर्फ छः दिन का राशन, छः दिन की फ्यूल बची थी पाकिस्तान में।
Hmm.
That was the situation when everything was cut off. So by natural, अगर आप देखो कि पांच रीजन जिसमें पाकिस्तान ने सरेंडर किया 99, this is one of the major reasons, because जो कंट्री, हाँ, जबकि वहाँ वेपन्स वगैरह ऑलरेडी थे, बहुत सारे अंदर थे, फिर उन्होंने विल पावर लूज कर दिया।
Ah, so it suffocated, choked. हाँ, हाँ, हाँ।
एक आर्मी, नेवी, एयरफोर्स के साथ क्या होता है कि उस सपोर्ट गवर्नमेंट का मिलना बहुत ज़रूरी होता है।
हम्म।
And Pakistan started disowning their own army, बोले कि ये ये हमारे लोग नहीं है करके, यू नो, खाने पीने की, because soldiers are soldiers, they are equivalent.
ओहो। हाँ, क्योंकि खाने पीने पे बात आ गई।
Like हमारे देश के लिए, since I am a hardcore nationalist, मैं देश के लिए मार दूंगा, मैं जान भी दे दूंगा, And I am sure जो भी सोल्जर्स होंगे वहाँ पे उनका भी वही इंटेंशन होगा।
हम्म
जब वो सोल्जर्स को अपना गवर्नमेंट हैड स्टार्टेड सेइंग कि हमारे सोल्जर्स ही नहीं है, जो मरे india ने जिसको मारा है वो हमारे सोल्जर्स ही नहीं है, I don't नो करके, तो देन दे ऑल्सो डिमोटिवेटेड होना स्टार्ट हो गया, मनोबल पूरा चला गया।
हाँ, मनोबल ही चला गया पूरा।
And that's how the role of navy, so we were fully prepared. So I was in one of those ships, वो 33 शिप्स में I was part of that.
okay.
See, nothing like कि हमें चुना गया कि आप वॉर को जाओ, नथिंग, बाय इंसिडेंट, कोइंसिडेंस, जो भी बोलो।
हम्म
I was in one of those ships and I was in that one of those four ships which was in the front, which would have attacked Pakistan had we given a political will, you know.
hmm will hmm
So by virtue of that, you get to was there for 30-35 days in and out.
right
तो ships अंदर जाती थी, बाहर आती थी, it used to come back, it used to go.
hmm
It was that cycle 30 30. So it was a different scenario. It was like a war-like scenario. So what सिर्फ वो बटन दबाना छोड़ के बाकी तो everything you had seen, the action station and all.
hmm
And that too at the age of 22. So that's how I'm privileged to wear that, uh, Kargil War Medal जिसको बोलते हैं. So it is called Operation Vijay Medal, Vijay Star Vijay Medal बोलते हैं.
okay.
So that is how the entire perspective of Kargil, the Kargil War, and it was a tri-services war.
hmm
इसलिए मैं बार-बार वो दोहरा रहा हूँ कि लोगों को नहीं मालूम है, लोग बोलते हैं कि more focused on army.
right. Army, right right.
So that was it.
No sir, like आपने बहुत अच्छे से सारे दोनों पर्सपेक्टिव समझा दिए, because यहाँ पे लाइक एक टीम वर्क के साथ ही सक्सेस हासिल किया जा सकता है, राइट? तो यहाँ पे जो चोकिंग वाला है वो कहीं ना कहीं ऑब्वियसली ग्रेट इम्पैक्ट क्रिएट किया आर्मी के ऊपर, And it spiral down, और अंत में they were they they withdrew the troops.
Exactly. Exactly.
So sir, आपने एक पॉइंट बताया, लाइक, और ये मैं मैं ना हमेशा से मेरे दिमाग में ये चीज़ है और आई थिंक बहुत सारे व्यूअर्स के भी दिमाग में रहेगी, किसी लाइक नॉर्मल इंसान को मौत से डर लगता है, but then you have the military people, army people, navy and all those people जो लोग देश के लिए जान देने तक को भी तैयार हो जाते हैं। तो how is this mindset different from a normal civilian mindset, जिसके लिए लाइक मतलब यू नो लाइफ एक बहुत ही प्रीशियस चीज है, बट यहाँ पर आप अपनी लाइफ को गवा देते हो तो वो प्रीशियस बन जाता है, something that sort of perspective. तो क्या पर्सपेक्टिव है, क्या ट्रेनिंग, क्या ट्रेनिंग कराया जाता है इस माइंडसेट के लिए in the in the military, कि कैसे क्या
नहीं, सही बात है, बिकॉज यू नो लाइक जब हम आर्मी नेवी एयरफोर्स ज्वाइन करते हैं, we are like any other you know twelfth के बाद अगर आप ज्वाइन करते हो तो like any other youngster 18-19 years old वाले, एंड अगर आप फिर ग्रेजुएशन के बाद ज्वाइन करते हो तो थोड़ा mature, but still you are that raw individual जिसको मौत से डर लगता है, you know every one, every one of us fear.
सिविलियन? यस yes
जब हम एकेडमी जाते हैं, see this is the role of academies. When you say National Defence Academy, NDA, IMA Indian Military Academy, IN Indian Naval Academy and AFA Indian Air Force Academy.
Okay. Hmm.
Plus we have the academies training our men officers. तो ऑफिसर्स के लिए ये सारे हो गए, जो हमारे जवान सोल्जर्स एयरमैन होते हैं उनका ट्रेनिंग के लिए उनकी अकेडमीज होती है, यू नो।
हम्म। हम्म।
तो ये सारा जो श्रेय है I would give it to academy, because आप एकेडमी में जाते हो आपको एक अलग ही, दे चेंज यू.
Hmm. हाँ, एनवायरनमेंट ही अलग है।
जब आप पहला जाते हो, first day when you go you are like साला कहाँ फंस गए करके ना।
हाँ।
जब आप धीरे धीरे, there is a system, there is a system, आपके छः महीने सीनियर होंगे, ऐसे तीन साल तक सीनियर लोग होते हैं वहाँ पे when you go in the academy.
हाँ। हम्म। Hmm.
And throughout आपका जो इमीडिएट वाला होगा छः महीना सीनियर, उसका छः महीने, थ्रू आउट जो एकेडमी की ट्रेनिंग है, you have been conditioned that way कि नथिंग है।
हम्म।
जैसे जो चेतवुड का मोटो इटसेल्फ जो है, दैट सेज कि country is above everything, you know, country comes first irrespective of anything.
हाँ। okay. हाँ।
Then come the people whom you command. As an officer, मेरे अंडर अगर you know men and women who would be under me, they come second.
हाँ। hmm. Civilians.
Third come your family and the comfort of yourself.
Hmm.
So आपका अगर ethos ही वो लाइन पे चल रहा है, and then you are seeing day in and day out people, जब हम uh, वहाँ लंच पे जा रहे हैं, ब्रेकफास्ट पे जा रहे हैं, अगर आपके मेस में भी वही है, आपके स्क्वाड्रन में भी वही है, इट इज़ फुल्ली आपको नेशनलिस्ट आइडियोलॉजीज पे ये करते हैं कि देश से बड़ा कुछ नहीं करके, nation first and always.
हाँ। यस, फॉलोइंग दैट ethos. हाँ। ओके। हाँ।
And trust me, trust me, anyone who comes in, वो जब निकलता है एकेडमी के बाहर, ही इज ऑलवेज दैट कि ना मैं मार दूं। So, कैसे होता है, पहले हम मूवीज में देखते हैं ना कि देश के लिए मर मिटेंगे, मर मिटेंगे बोलते थे, you know, like our idea.
चेंज्ड पर्सन। हाँ। हाँ। हाँ।
So our academies change that perspective.
Hmm.
Academy ने हमको ये सिखाया कि देश के लिए मार मिटेंगे करके, you know, you will kill anybody for your country, and in that process if you die, fine, that is a part of this thing.
hmm. hmm.
तो इसलिए ना मौत का खौफ हट गया।
हम्म। हम्म।
Even today, even today, if you see any officer, anyone who's retired, who's a veteran, I won't use retired, आज भी अगर बोले ना कि कल को वॉर को जाना है, people won't think, people won't think even uh, this thing.
हाँ। hmm. हाँ।
Forget about family, uh, बीवी है, बच्चे हैं, दोस्त हैं, पेरेंट्स है, एलिंग पेरेंट्स है, nobody will care. ठीक है यार, you have chosen to be with a soldier, तो ये आपका लुकआउट है, आप कैसे जियोगे मेरे बात करके।
हम्म। राइट।
And Fauj definitely takes care of people, uh, you know, when even if you are not there, there are setups. फौज का सेटअप ही वैसा है कि everyone is taken care.
Taken care of.
तो इसलिए मौत से नहीं डरते। इसलिए I would quote Major Samar here, उसके इंटरव्यू में उसने कहा था कि वो जो टेररिस्ट या जो भी है उनको मालूम नहीं है कि हम कितने बड़े हरामी हैं करके, हम कितने बड़े टेररिस्ट हैं, they don't know.
<laughs> हाँ।
We are only conditioned to be disciplined, you know, and the day we take it in our hand, so everything would be different.
yes. and
तो ये ideologies probably all our academies does that.
हाँ।
And trust me, trust me, जब uh, When I remember when I was part of Operation Talwar, जब वो फर्स्ट टाइम बताया गया था कि ऑपरेशन तलवार में जाता, उसकी सीरियसनेस क्या, अपने को तो नहीं पता, 21-22 साल के बच्चे लड़के थे।
हम्म।
पहला इमोशन आज भी फियर होता है, पहला emotion, first emotion is fear, you know, like when you are told suddenly कि आपको वॉर में जाना है, तो पहला वो इमोशन होता है fear, you know, and that's, that's, that's true for everyone, but that is for a moment, 5 minute max ऐसे लगता है, उसके बाद यूफोरिया टेक ओवर कर जाता है, यार साला इसी, इसी के लिए तो यू, हाँ, इसी के लिए तो यूनिफॉर्म पहने थे ना करके, यार टाइम पास करने थोड़ी ना आया करके, you have, you have chosen this, right, and then that is for each one of us, each one of us.
okay. हाँ। हाँ, वॉर पे जाना है। That's natural. या या हाँ, एड्रेनलिन, वो थ्रिल, थ्रिल। हाँ। <laughs> हाँ, हाँ,
तो प्रोबेबली वो पूरी एकेडमी को श्रेय जाता है।
हाँ,
It is unlike any other training institutions in the world, you know, like where you are nurtured by your immediate senior, जो आपके 6 महीने से, अगर आप 19 साल के होंगे तो 19.5 साल का वो लड़का होगा जो आपको ट्रेन करता होगा, उसके ऊपर फिर जो 20 साल फिर 21 साल वाले होंगे।
हाँ, ओके।
So throughout that 3-4 years का जो गैप होता है, every time you are drilled, country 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 come first करके, you know, मेरा देश मेरा ये, glories, stories of heroes and you know, and the everyone, heroes when I say it's inclusive, men and women both who had fought for this country.
hmm, हम्म, हाँ,
So yes, that is how that character built.
right, right. I think psychology में कन्फॉर्मिटी करके एक बहुत ही पावरफुल चीज़ होती है कि लाइक जो भी हम आसपास हमारा सराउंडिंग है, हम जो ऑब्जर्व कर रहे हैं, हम जो सुन रहे हैं, हम जो देख रहे हैं, तो वो सारी चीज़ों का सबकॉन्शियसली हम पर बहुत ही बड़ा इम्पैक्ट पड़ता है। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं एक प्रायोरिटी पूरा सिस्टम ही बन गया है कि like country first before family as well.
सही बात है, Exactly,
So and then constantly when you are seeing that being played in, constantly you are listening to the stories where that was played in, तो धीरे धीरे करके I think conformity starts taking place and आपको भी धीरे धीरे आपकी आइडेंटिटी चेंज हो रही है।
correct, correct,
मतलब you are you are looking at yourself as a person who believes in that and who lives that.
exactly, true, true, exactly,
So I think that conditioning, like that process is very important. उसके बिना,
very true. अगर आप, अ, टेररिस्ट की भी ट्रेनिंग देखोगे, like when putting a perspective here, कि जो टेररिस्ट है जिसको भी you know we know that Kashmir हुआ या नॉर्थ ईस्ट जहाँ पे है, उनका भी वैसी है, they are also condition into believing something.
हाँ, yes, यस,
Like terrorist होगा तो उसको बोलते हैं कि you know, uh, with respect to the religion और with respect to you know whatever ideology, whichever, whichever terror organisation after life,
हाँ, sometimes it's after, sometimes it's afterlife, sometimes it is about that we have been gone through a lot of humiliation, we need to fight back for our pride.
exactly, exactly, तो उनको भी वो कंडीशन ही होता है, देयर माइंडसेट ऑल्सो, बट उनका जो माइंडसेट है वो डिस्ट्रक्टिव माइंडसेट में यूज कर।
हाँ, डिस्ट्रक्टिवली यूज किया है।
So as you rightly said, it is all about what we hear and what we see, you know, so that's how.
हाँ, hmm, Right sir. So अब यहाँ पर लाइक, uh, मैंने आपके और भी podcast देखे थे, so you have some great perspectives about independence, Indian independence. So इंडिपेंडेंस के टाइम का जो हालात था वो कैसा था, हमें इंडिपेंडेंस कैसे एग्जैक्टली मिला था, ये बहुत सारे लोगों को ये मालूम नहीं है। जैसे हमें हिस्ट्री में ये सिखाया है कि ओ there were some leaders, for example Gandhi ji ने अपने बहुत कॉन्ट्रीब्यूशंस डाले हैं, लाइक क्विट इंडिया मूवमेंट, ये सब ने डेफिनेटली कहीं ना कहीं उसने भी कंट्रीब्यूट किया वो सब मूवमेंट्स ने, बट वो जो लाइक वो जो last nail in the coffin था, तो वो क्या चीज थी जिसने एकदम से चीजों को एग्रीगेट कर दिया और हमें इंडिपेंडेंस मिला?
Uh, ये this a very favourite, uh, you know thing which I want to speak. मेरा हमेशा दिल ये कहता है कि हम जो like both of us you know, अगर या हमारे प्रीवियस जनरेशन, हमारे पेरेंट्स के जनरेशन, हमें हिस्ट्री एक अलग तरीके से सिखाया गया।
हाँ। हम्म।
हिस्ट्री हमें ऐसे सिखाया गया कि जो वो चाहते थे वो हमें सिखाया गया, यू नो, पूरे हमारे बुक में ये है वो है मुगल्स के, that is the conditioning what we were talking, that is the conditioning जो सिविलियंस के, हमारी जो सिलेबस है वो बाबा आदम के ज़माने से चेंज नहीं हुआ है।
हाँ। So that is the conditioning for the civilians. या हाँ। हाँ।
मुगल्स को glorify, why are we studying an Akbar और इतना डिटेल में औरंगजेब इन डिटेल, एंड हमें बोला गया greatest emperor, and if you read actually their history it's totally destructive, you know, they are torturers, they have tortured people, they have rape किए हैं, ये किए, बच्चों को स्लेव्स बनाया, ये किया, they have looted left right and centre.
हाँ। हाँ। Torturous. They were invaders, right?
They were invaders, you know, they were invaders right from तेरह हजार थर्टीन सेंचुरी से हम देखोगे, we have been a slave in some way और the other, right.
So they didn't have any uh, soft corner towards Bharat. Yeah. Hmm.
तो गोइंग बैक नाइनटीन, वो जब वर्ल्ड वॉर टू होता है, world war two has massive destruction, और यूके uh, जो ब्रिटिश फोर्स थी उसके लिए Indian soldiers were the most prominent, army navy both, you know, हमारे यहाँ पॉपुलेशन वाइज, और हमारे यहाँ दिलेर होते हैं, like there are accounts where they have written in their books and autobiographies, जो ब्रिटिश के जो जनरल्स वगैरह में, दे सेड कि the might of Indian soldiers जो बोलते हैं, uh, उनके जो आर्मी के ये थे जवान या नेवी के रेटिंग्स जिसको बोलते हैं, नेवल सेलर्स, वो दे वर टोटली डिफरेंट, वो पागल थे करके ना, उन्होंने ही मतलब वो नहीं होते तो बहुत कुछ और हो जाता करके।
हाँ. Right, right. His population was a lot. हाँ. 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 हम्म. हाँ.
So so why I am getting that perspective is कि that is what the might which we carry, हमारे अंदर वो है करके, हम we we are coming, we are the potentials, हम वो शिवाजी महाराज के जो जेनेटिक्स जो जीन्स रखते हैं ना, उतना हम पावरफुल है, but because of that slave mentality हम वहाँ लड़के भी आए फोर्टी फाइव जब वर्ल्ड वॉर टू, उसके बाद भी जब आ गए तो फिर से ब्रिटिशर्स के ये हो गया।
Hmm. We have that potential. हाँ. हाँ.
तो वर्ल्ड वॉर टू में British economically they got destroyed, you know, like सब कुछ खत्म हो गया उनका, and then they were already in the this thing कि अब हम कैसे कैसे रूल करेंगे india को?
Yes. हाँ।
बिकॉज जब वो आए थे हमारी जीडीपी थी 27 परसेंटेज, जब वो जा रहे थे लाइक 45 46 में our GDP was 27% of the world.
हम्म। 27% of the world.
We were such a rich country.
हाँ।
अब 46 47 में our GDP was 1 percentage.
ओहो,
तो जितना चूसना था चूस लिया, अब क्या करोगे?
सक कर लिया पूरा।
अब that was one thing. So when when this dialogues happened with, with between uh, Gandhiji, Nehru and all those people, they said कि 47 48 में आपको हम इंडिपेंडेंस दे देंगे करके, यू नो.
हम्म। हाँ।
सो वो अश्योरेंस दे दिया कि बिकॉज माजरा कुछ और था, माजरा कि हमारी तो फटी पड़ी है वहाँ पे, तो how can we run this country करके, माजरा कुछ और था।
राइट। यस।
And they were made to believe this set of leaders कि आपको हम दे देंगे करके।
हम्म।
But it was different, you know, like 1946 में there was an incident. Of course, pre that, uh, all kudos to Netaji Subhash Chandra Bose and INA, because INA was the thing, you know, जो Netaji Subhash, and the world was looking at him, and that sparked a, an event of realization हमारे अंदर कि हम, हम ऐसे हैं, हम तो वॉरियर वंशज के हैं करके, और ये क्या हो रहा है करके।
hmm. पोटेंशियल। हाँ। हाँ।
So there was this trial of, uh, जो रेड फोर्ट ट्रायल हम बोलते हैं, very famous Red Fort trial, उसमें there were three officers of the INA, उनका ट्रायल होने वाला था वहाँ पर। And then nine, they were also of different, all three of them were of different uh, religion, you know.
They were also of different religions, right? हाँ, वो जानबूझ के उन लोग ने ह्यूमिलिएट करने के लिए आई थिंक किया था कि देखो जो भी हमारे अगेंस्ट जाएगा कोई भी फेथ का, तो ये उसका हाशिर होगा।
Exactly, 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 exactly. तो वो हो रहा था वहाँ पर। तो 1946 की ये जो वाक्य मैं बताऊंगा, दिस इज वेरी अंडररेटेड हमारे हिस्ट्री में। आ, उसके बाद जब भी किसी ने हिस्ट्री में बात करने की कोशिश की थी, इवन पोस्ट इंडिपेंडेंस, उसको भी दबाया गया, right.
नहीं है इसके बारे में बात। Okay.
So this was called 1946 naval uprising बोलते हैं, नेवल म्यूटनी बोलते हैं।
हम्म।
First of all, it shouldn't be called mutiny. This is a freedom fight, this is a struggle for freedom, right.
हाँ। right, right.
तो बगावत क्यों?
तो बगावत क्यों?
तो 1946 में क्या हुआ कि जब 1945 में वर्ल्ड वॉर हो रहा था, तो ब्रिटिश ने सब जगह एडवर्टाइजमेंट की कि हमें नेवी के लिए सेलर्स चाहिए, हमारे नेवी के लिए, because they wanted to fight war.
हम्म। हाँ।
तो आप ज्वाइन कीजिए, बड़े बड़े एडवर्टाइज एडवर्टाइजमेंट डाल दिए, वो भी टू टायर सिटीज़, गांव में, कि join British navy as a sailor, तो आपको खाना मिलेगा, कपड़ा मिलेगा, रोटी कपड़ा मकान, and you will be leading a good life.
हम्म। हाँ। हम्म।
And intention was different, उनको वहाँ they wanted a man power, right, as simple as that.
हाँ। राइट। हम्म।
तो ये सब हुआ।
And the conditions were so pathetic, जो हमारी रेटिंग्स जिसको बोलते हैं, कुछ कुछ ऑफिसर्स थे, कुछ कुछ सेलर्स थे, रेटिंग्स इतनी बुरी हालत थी कि उनका दाल जो खाना होता था पानी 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 होता था, चावल में पत्थर, all those things you know.
हम्म। हाँ।
और गाली तो गाली, पिग्स और bastards and all was very common. जो गाली देते थे उनको, उनका जो ट्रीटमेंट, उन्हें उनके ऊपर हाथ भी उठा देते थे गोरे, you know the Britishers, and they always used to abuse.
hmm.
इतना बुरा हालत हो गया था कि of course they went for the war, they came back, and because of the naval ratings, Indian naval जो थे उसकी वजह से उनको ग्लोरी भी मिली वॉर में 1945 में, the British navy.
हम्म।
So when they came back, और यही माजरा चलता रहा, and then they started removing people कि काम तो हो गया अब।
hmm. हम्म।
फिर लोग ऐसे हो गए कि अब हम जाएं कहाँ करके ना, तुम्हें तुमने तो बोला था करियर होगा इधर, बड़े बड़े वादे दिखाए, अब तुम उनको ह्यूमिलेट कर रहे हो।
हाँ, हाँ। बड़े बड़े वादे दिखाए। हम्म।
फिर जानबूझ के they started you know playing all this, खाना खराब देना, कपड़े ये करना, साम, ताकि सामने वाला छोड़ दे।
हाँ। कि सामने वाला छोड़ दे।
जैसे आजकल कॉर्पोरेट में होता है ना कि आपको निकालना नहीं है तो प्यार से they will ensure that you go, जो भी है वैसे।
हाँ। हाँ। सैलरी ना बढ़े या फिर हाँ।
तो व्हेन दिस वाज हैपनिंग, बहुत जिल्लत सैली, तो एक फर्स्ट सेट ऑफ शिप में, एक शिप में एक uh, पहली बार एक नेवल सेलर ने, ही his name was R K Singh, you know history में किसको नहीं पता है, सच अ, ये जो नाम है this should be there in the history, right?
हाँ। Yes.
किसी को नहीं पता।
Exactly, I am also hearing for the first time.
Even I heard when I started researching, R K Singh बोल के एक सेलर ने, तो सेलर की टोपी होती थी, ऐसे गोल टोपी होती थी, अभी तो there is a peak cap and all.
हाँ। हाँ। राइट, राइट, राइट। हाँ।
So when that British officer जब आया तो किसी को हिम्मत नहीं हुई थी, तो ये बंदे को, he was what 22 years old, इसने बोला जो होगा, and he was of the ideology of Netaji Subhash Chandra Bose की आइडियोलॉजी।
ओहो। ओके। हाँ।
ये बोला भाड़ में जाए, देखते हैं क्या होता है।
हाँ।
तो इसने अपनी टोपी ऐसे निकाली, नीचे ऐसे डाली, उस पर पैर से ऐसे कुचला, और जो ब्रिटिश ऑफिसर था उसके आंखों में आंखें देखा, बोला कि जो होगा देखा, हम ये नहीं सहेंगे अब जो हो रहा है ना।
आ, हाँ। हाँ।
And that was the first time, symbolic एकदम, that was the first time ऐसे कुछ हुआ।
symbolic.
एंड ही वाज अरेस्टेड, उसको इमीडिएटली अरेस्ट करके लेके गए।
हाँ। हाँ।
But within no time, within no time, see now they had 78 warships, Britain had, UK had 78 warship, and बहुत सारे एस्टेब्लिशमेंट्स थे, नेवल एस्टेब्लिशमेंट एंड जहाज, and now every one of them were connected to the radio telegraphy and all.
हाँ। हम्म। हम्म।
इसमें man power was Indians always, British sailors बहुत कम थे, उनके ऑफिसर्स होते थे, और इंडियन नेवल ऑफिसर बहुत कम थे, you know like 100 officer होंगे तो 2 4 5 ऐसे होंगे, बट सेलर्स पूरे पूरे के पूरे जो जहाज में सेलर्स चलाते वो india, इंडियन ओरिजिन के थे।
हाँ, यस। हम्म। हम्म। हम्म।
तो उसमें there are various departments in ship. एक होता है रेडियो टेलीग्राफी कम्युनिकेशन का। तो जब ये इंसिडेंट हुआ तो इन्होंने एक जहाज में इन्होंने रिले कर दिया कि ऐसे ऐसे हुआ है, now our next step is कि हम लोग पूरा टेक ओवर कर लेंगे करके। So they formed a group and धीरे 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 you will not believe 78 ships were captured by the Indian naval sailors and they were apt at that, technically वो लोग स्ट्रांग थे।
हाँ। ओ हो हो। हाँ।
और इन्होंने डिसाइड किया कि first time, first time in the history, probably people will not know, British का जो फ्लैग है ना, जो जहाजों पे लगती थी, दे रिमूव्ड that, पूरा यूनियन जैक को नीचे किया and there were 3 flags together they put, Indian National Congress, Muslim League और आई बिलीव सीपीएम का, ये 3 फ्लैग को एक एक करके हर एक जहाज में उन्होंने रेज किया, 78 ships and establishment, and that was the first trigger for independence and they took over.
हाँ। यूनियन जैक। हम्म। हम्म। hmm. hmm. Hmm.
And जब Bombay, Karachi, you know Madras, those that those days it was called Madras, इन सारे जगहों पे पोर्ट ये कर दिया।
हाँ।
बॉम्बे में यहाँ तक बोल दिया कि अगर हमारी डिमांड मानी नहीं गई और हमें अगर इंडिपेंडेंस नहीं दिया गया तो they were about to Gateway of India उड़ाने वाले थे।
हाँ।
जहाज़ों का जो यू नो पूरा जो गन और वो पूरा पॉइंट आउट कर लिया, बोला हम ये उड़ा देंगे करके।
हम्म। डॉक। हम्म।
ब्रिटिशर्स की इतनी बुरी हालत थी, that was the first time they realise कि दे आर इन मिलियंस, ये लोग तो पॉपुलेशन ही इनका इतना है एंड और हम तो एकदम चुटकी भर के हैं करके ऑर्डर देते हैं करके।
हाँ। हम तो सिर्फ हम हम तो सिर्फ ऑर्डर देते हैं, ऑर्डर देने का काम है वो।
हाँ, और ये एक साथ आ गए हैं अभी, इनका mindset is changing, you know like exactly, और ये गए करके अभी हम गए।
हाँ। हाँ, अब ये खुद को अपना ऑर्डर दे रहे हैं।
So it was such thing, यहाँ के जो भी whoever was the in charge of that, uh, particular thing, he went to England, वहाँ जाके and there was a huge, uh, uh, you know वहाँ पे अप्रोर।
हम्म।
फिर वहाँ की जो उनकी जो स्टैंडिंग कमेटी वगैरह, दे टुक अ डिसीजन कि it is tough now, it is tough to survive there.
हम्म। हम्म। हाँ।
And again as always they played that divide and rule वाला गेम।
यस।
तो हमारे जो नेता थे दूसरे गांधी जी, नेहरू जी एंड मोहम्मद अली जिन्ना साहब, उनको तो कैरेट दे दिया था ऑलरेडी कि आपको india देंगे, आपको पाकिस्तान दे देंगे, and we as such we are going to hand over in 47।
टेरिटरीज मिल जाएगा। हाँ। हाँ।
तो ये क्या ज़रूरत है ये सब करने का, क्योंकि अगर ये कर लिया तो we will also be forced, हम भी फोर्स हो जाएंगे, तो हम भी मारेंगे लोगों को तुम्हारे, फिर हम देंगे नहीं आज़ादी तुम्हें, ऐसे करके इनको कैरेट दे दिया।
हाँ। हाँ। हाँ।
That disturb this political setup. तो वो एकदम बोला नहीं नहीं, we don't support this official statement तभी के न्यूज़ पे, we don't support this thing by Indian naval ratings करके, इसको हम सपोर्ट नहीं करते।
हम्म। हाँ। ओके।
एंड फिर they formed a committee जिसमें सरदार पटेल साहब थे, उनको बोला कि आप जाके नेगोशिएट करो, प्रॉमिस देम कि आपने जो म्यूटनी की है इसका आपको कुछ असर नहीं होगा, यू नो, ठीक है, हो गया हो गया, वी वोंट प्रोसिक्यूट यू या आपको पनिशमेंट नहीं मिलेगा करके।
हम्म। हाँ। हाँ। हम्म।
तो सरदार पटेल साहब आ गए।
हम्म।
And and the best part was, you know, like navy में ये चल रहा था तब तक इन्होंने आर्मी को आइसोलेट रखा ब्रिटिशर्स ने, उनको कानो खान खबर होने नहीं दिया कि ऐसे चल रहा है, एयरफोर्स को पता होने नहीं दिया।
हाँ। वरना खत्म ही हो जाता। <laughs> हाँ। हाँ।
Had army and had air force known, Britishers वो एंड होता, भागते हो, देते नहीं हमको, भागते।
खत्म। हम्म। हम्म।
देन पुलिस को व्हाट दे डिड, पुलिस को बॉम्बे में and all, they said police को बोला कि तुम मारो करके।
hmm. हम्म।
सो, जो uh, जो भी इंडियन पुलिस में थे, पुलिस सर्विस में, दे रिफ्यूज्ड, बोला कि हम गोली नहीं चलाएंगे, ये तो हमारे लोग हैं करके।
हम्म। हाँ। हाँ। हाँ।
Then the Britishers got their own people and some 400 people were shot in Bombay itself, जो लोकल सिविलियंस थे।
हम्म। हम्म।
Everyone came on street, बोला कि this is the final thing, हमें इंडिपेंडेंस मिलना ही मिलना, छीन के लेंगे करके।
हाँ। हाँ।
एंड कुछ 400 लोगों को मारे। And unfortunately by that time our political leadership जो भी थे उस टाइम के, एंड then सरदार पटेल साहब came and he negotiated with the Indian naval people कि सरेंडर कर दो, everything will be all right, we will be this thing.
हम्म।
And poor things, poor things, वो वो मुझे अभी भी नहीं समझ में आता। They believed in him, you know, probably they believed in him more than anything, and and उन्होंने सबने फिर सरेंडर कर दिया।
हम्म। हाँ।
जब उन्होंने जब सरेंडर कर दिया, so they all were arrested, you know, arrested, and they were taken in a separate separate camps.
hmm. ओके। Hmm.
So luckily for me, मुझे भी अभी पता चला the place where I belong now, Mulund, that was the hub where they were arrested and kept, you know.
हम्म।
फिर कल्याण बोल के जगह है, वहाँ पर उनको अलग अलग कैंप्स में they were kept and they were punished, they were prosecuted.
हम्म।
सारा जो प्रॉमिसेस थे सब हवे में उड़ गया, पनिशमेंट अलग।
पहले बोला था कि हाँ सब गया, पनिशमेंट अलग।
एंड पोस्ट इंडिपेंडेंस, ये तो छोड़ो, ये हो गया।
हम्म।
पोस्ट इंडिपेंडेंस जब मिला, even then they were not given the वो ये बोलते हैं ना फ्रीडम फाइटर वाला स्टेटस, जबकि ये सबसे बड़ा चीज़ था हिस्ट्री में।
Freedom fighter recognition. Exactly.
लेटर ऑल्सो जब जिसकी भी कांग्रेस की गवर्नमेंट थी या जो भी था, later also when people tried, there was a very famous play called Kallol, एक बंगाली प्ले था which was to be aired वहाँ theatre, because see Calcutta and all is a place where theatres are आज भी, you know, last week I was in Calcutta, आज भी थिएटर्स उतने ही चलते हैं।
Hmm. Yes. I think West Bengal that time was heavily influenced by the ideology of uh, Subhash Chandra Bose, that Azad Hind Fauj, कि लड़के लेना होगा आज़ादी।
Exactly exactly exactly, Azad Hind Fauj, true true. And then when they were playing this play Kallol बोल के, uh, That time वहाँ की जो गवर्नमेंट थी, they didn't allow it to play because लोगों को पता चल जाएगा हुआ क्या था।
हम्म। Right.
And then the you know it was barricaded by 3 or 4 layers of other political party to ensure that that play happens and people know. और वो इतना बड़ा हिट था वो play, when people came to know कि boss this is what is this, ये सच्चाई की चीज, this is what exactly happened.
हम्म। सच्चाई की शक्ति। hmm. Hmm.
And वो conveniently this particular thing was kept under wraps. And, uh, you know now people like me also, for example, I was from the Navy, हमने academy days, जब when we academy में along with all your physical activity, you also have to, uh, read military history and undergo this thing, you know.
hmm. Yes.
Even I had not, मैंने पढ़ा था but ठीक है करके हुआ होगा। So ये तो अभी 3-4 साल पहले से when all this thanks to the social media and things started happening, जब more and more things are coming out, more and more people are speaking on history. When I did this research and when, when I was reading this article, there is an author who had researched in volumes and volumes only about 1946, uh, you know, mutiny.
Hmm.
I think Pramod Kumar या कुछ है उनका नाम। So when I re- read that, तभी मुझे पता चला यार ये तो अलग ही गेम है करके।
हम्म।
And, uh, you will not believe, Sholay picture में ए के हंगल साहब है जो you know ऑलवेज वो इधर कोई पुलिस का कैरेक्टर करता है, उसमें तो उसका एक बूढ़े दादा का किया है, son is you know A K Hangal.
hmm. Hmm.
I was not, I heard somewhere कि ये फ्रीडम फाइटर थे। जब मैं पढ़ने चालू किया, आई रियलाइज कि this people were the biggest support for this naval sailors, you know, naval ratings जो थे, ए के हंगल साहब, Balraj Sahni, then, you know Prithviraj Kapoor and all those, एक पी एम नायर बोल के थे।
Contributors. hmm. Prithviraj Kapoor.
This were the people who supported, and had, had our political, uh, will happened that time, had they supported, probably हमें तो इंडिपेंडेंस 15 साल पहले ही मिल गया होता।
hmm. हाँ। हम्म।
1932 के आसपास ही हमें independence. British started weakening there, but हमने अपॉर्चुनिटी ली नहीं।
हाँ। ली नहीं, मतलब हम हमेशा नेगोशिएशंस में गए, हम हमेशा ये देखे कि हमें क्या मिल सकता है बदले में, और कुछ ऐसा पीसफुल एग्रीमेंट आए जहाँ पे मांडवली हो जाए, दोनों साइड्स को कुछ ना कुछ मिले, और ब्रिटिशर्स ने हमेशा उस चीज़ को एक्सप्लॉइट किया।
नेगोशिएशंस एग्जैक्टली मांडवली हो जाए, exactly exactly. In fact I think one of the podcast I listened, the source of information again, you know, thanks to the podcast, like the channels which, uh, you know, people like you, since you all are brand ambassadors of podcast, you know, all of you, like Abhijit Chavda hua, aap hue, Ranveer hua, Kirti hui.
हाँ।
So I have learned so many things from the podcast. So one of the podcast, I think of Abhijit Chavda या Kirti, I'm, I'm Uh, forgetting that, तभी उसमें ये बहुत कुछ पता चला कि भैया ऐसे है करके, you know, lot of things would have happened long back, whereas, uh, ये सब हम ये करते, like for example quit India movement, you know, very classic example.
hmm. hmm. hmm, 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 हाँ।
Quit India movement में आपने सबको बोल दिया क्विट इंडिया, क्विट इंडिया, किसको बोले? Common people like me and you.
हाँ, हाँ।
Why it was not told to uh, you know, someone who's in military और नेवी या गवर्नमेंट ऑफिशियल्स है, उनको क्यों नहीं बोला कि क्विट इंडिया, क्विट इंडिया करके?
military. हाँ। हाँ। जहाँ पे दर्द होता है वहां पे अटैक करना चाहिए ना, जहां पे दर्द नहीं होता है वहां पे अटैक तो सिर्फ दिखावा हो गया।
एग्जैक्टली, एग्जैक्टली। और इमेजिन कि अगर सभी ने क्विट इंडिया मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया होता या नो कॉपरेशन में, बहुत पहले हो जाता, यू नो,
तो नेवल म्यूटिनी बहुत पहले हो गई होती। और लाइक जैसे आपने सर बताया कि किस तरीके से रोल प्ले हुआ कि लाइक सिर्फ एक पर्सन ने उसको टेलीकास्ट कर दिया, मतलब वो अपने आ, आ, हाँ एग्जैक्टली कम्युनिकेशन डिवाइस से उन्होंने वो कर दिया और एक सिंबॉलिक बस एक एक इवेंट काफी था ये चीज को स्प्रेड करने के लिए।
आरटी पे।
तो आई थिंक इसको स्ट्रेटेजिकली भी बहुत पहले किया जा सकता था।
एग्जैक्टली,
कुछ अगर एक या दो लीडर्स, क्योंकि लीडर्स के पास सारा पावर और इन्फ्लुएंस था, बट वो लोग दिखाने के लिए कहीं ना कहीं हो सकता है कि किसी और जगह पे अटैक कर रहे हैं जहां पे कुछ नहीं होने वाला।
very true, very true, very true.
सो अगर वो सही जगह पे करते वो टाइम पे, so this is also a very interesting perspective. अगर सही जगह पे वो करते हैं तो बहुत पहले ही मिलिट्री मिलिट्री अलग हो जाती।
बहुत पहले ही हो जाता, because
और वो टाइम पे तो लाइक आई थिंक 1938 से 42 तक तो वॉर्स चल रहे थे, 38 से 45 तक, 45 तक तो 38 से ही हम वो तो कमजोरी हो गए थे ब्रिटिशर्स, हमें उनके लिए काय को वॉर लड़ रहा है भाई हम, हम
एग्जैक्टली 45 तक कमजोर हो गए थे। Exactly, and and we had history of legendary like Bhagat Singh साहब जो और राजगुरु साहब, सुखदेव साहब, जो जहाँ से वो ट्रिगर मिला था, मोमेंट मिला था, there were so many other moments which were happening, probably channelize करते 38 वगैरह में, and then when the Britishers were actually weak, we could have
हाँ यस hmm right. but जब जब जैसे जो हमारे लीडर्स थे वो टाइम पे, पॉलिटिकल लीडर्स, वो लोग ने इस चीज को कंडोन किया, कंडेम किया कि ये गलत है, तो उससे वो स्पार्क आने से पहले ही बुझ जाता था।
correct, करेक्ट, ये गलत है करके। एग्जैक्टली, एग्जैक्टली।
तो
एंड वो बोलते हैं ना कि वो जो पॉलिसी है कि यहाँ मारोगे तो यहाँ भी दो, this has we have been taught this in school.
हाँ
ये कौन सी पॉलिसी है, you know, I can not still. तभी जब सुनने में मजा आता था कि यू नो कोई ऐसे मारे,
हाँ, मतलब वो ऐसे दिल पे लगता था कि चलो, बट आप ऑपरेसर्स के साथ ऐसे नहीं कर सकते बिकॉज वो आए ही हैं आपको ऑपरेस करने के लिए, तो वो तो लाइक मारेंगे, दोनों दोनों गालों पे थप्पड़ मारेंगे।
नहीं कर सकते। Exactly, exactly. And I still, I don't know, I may be wrong.
और ऑब्जेक्टिवली भी सर कि लाइक अगर आपने जैसे कहा कि लाइक वन परसेंट वेल्थ, तो वो वेल्थ कहाँ गया?
Exactly,
आज भी हम कहते हैं कि ब्रिटिशर्स के पास हमारा कितना सारा वेल्थ है, ट्रिलियंस की संपत्ति है, तो अल्टीमेटली डिस्ट्रक्शन तो हो गया।
two trillions की संपत्ति।
हम, हमारा जो ये नॉन वायलेंट अप्रोच था उसने कहाँ बेनिफिट किया?
एंड नहीं होता है, you know, I still fail to still fail to believe, क्योंकि स्कूल्स में अच्छे अच्छे टीचर्स जो थे बेचारे, वो भी तो वो भी तो कंडीशनड हो के आया ना, like even we were all condition.
Real life में नहीं होता है। हाँ,
कोई मुझे बोलता है कि तभी एक गाल देने से मारे, यहाँ मारे तो दूसरा भी दो, यहाँ मारे फिर ये दो, कैसे चेंज हो, तो मारते ही जाएगा ना भैया।
मारते ही जाएगा। और ह्यूमन, जैसे ह्यूमन नेचर जो है उसमें डोमिनेशन एक dark side है। अभी जैसे हम, हमारे, हम, हम ह्यूमंस तो है, लेकिन हमें एनिमलिस्टिक इंस्टिंक्ट्स भी है, right?
Exactly, correct, correct,
और अगर हम किसी एनिमल को देखेंगे तो शेर तो खाता ही है ना हिरन को।
एग्जैक्टली,
हिरन सरेंडर कर देगा तो शेर थोड़ी ना बोलेगा कि भाई तू बहुत ही ऑनेस्ट हिरन है, मैं तेरे को छोड़ देता हूँ।
exactly, exactly, wait,
सो कहने का तब ये है कि अगर हम डोमिनेट करने दे रहे हैं सामने वाले पार्टी को, हम, हम लूटने दे रहे हैं तो लूटेंगे ही, उनको उससे क्या फर्क कि हम दूसरा गाल दे।
वो करेगा ही ना।
तो ये भी एक पॉसिबिलिटी है कि मे बी ब्रिटिशर्स, ब्रिटिशर्स जानबूझ के हमारे लीडर्स को रिटेन करने दे रहे थे, या फिर वो एग्रीमेंट उनके साथ इस तरीके से कर रहे थे कि जिससे कि शायद दोनों पार्टीज बेनिफिट हो सके, कि जो लीडर्स लोग को भी रिटेंशन मिल सके कि they can stay leaders and they can carry on their activities, और Britishers भी पीसफुली अपना, अपना काम करते रहे।
Very true, very true, very true,
but अगर लीडर्स वो टाइम पे एक हो जाते और वो बोलते हैं कि देखो हम सब एक होके, हम, हमारा मेन गोल होना चाहिए ब्रिटिशर्स को निकालना यहाँ से, तो I think सब लोग सही जगह पे अपने इन्फ्लुएंस को केंद्रित करते थे और मिलिट्री साइडलाइन, मतलब मिलिट्री पूरा सेपरेट हो जाती थी ब्रिटिश के रूल से, तो फिर I think nineteen thirty, thirty eight, thirty five तक ही हमें मिल जाता शायद।
true, exactly. और ब्रिटिशर्स वेर सो स्मार्ट। देखो 1947 में इंडिपेंडेंस तो दे दिया, इंडिपेंडेंस के नाम पे, whatever they had promise this people कि 47 में, लेकिन टेक्निकली देखो 50 तक तो वही थे, because Republic Day when we say that is the actual Independence Day, ये तो सिर्फ ट्रांसफर ऑफ पावर हुआ था, एंड दे वर टेक्निकली उन्हीं के सब बड़े बड़े जगह पे they were still there, you know.
हाँ, yes, हाँ, उस दिन सिर्फ ट्रांसफर ऑफ पावर हुआ था। हाँ, हाँ,
So lot of lot of things. Only sad part ये है कि ये सोशल मीडिया को सब आना पड़ा because of social media and so many other things where you internet कभी नहीं आता, इंटरनेट नहीं होता हम तो वही बिलीफ में मर जाते हैं ना।
ये बातें नहीं आती सामने, right, वरना कभी नहीं आता, राइट, यस। वो टाइम पे जैसे आपने बोला कि लाइक आर्मी और एयरफोर्स को तक नहीं मालूम था कि नेवल म्यूटिनी हो चुका है, तो इमेजिन कि लाइक वर्ल्ड कितना डिस्कनेक्टेड था, क्या स्ट्रेटेजीज बन रही है, क्या हमें दिखाया जा रहा है, क्या कहानी हमें, क्या कंडीशनिंग हमारा हो रहा है, वो तो कैसे मालूम पड़ेगा जब आर्मी को ही नहीं मालूम पड़ रहा है कि मिल-, अ, नेवी में क्या हो रहा है, इतनी बड़ी बगावत हो चुकी है।
एग्जैक्टली हो चुका है करके। एग्जैक्टली, true,
सो I think वो टाइम पे बहुत ईजी था सच्चाई को छुपाना, लेकिन आज जमाना अचानक से ऐसे बदल गया है कि आज सच्चाई छुप, छुपेगी नहीं, because internet आपको वो पावर दे देता है कि एक पर्सन कहीं पे भी बैठ के सच्चाई बताए और वो सीधा एक ही झटके में फैल जाए।
very true, अचानक से बदल, करेक्ट। और ये जो सोर्स है जो हम भी बात कर रहे हैं, ये जो सोर्स है या जो podcast है मैंने भी सुना, ये ऐसे वैसे पॉडकास्टर नहीं है, they have done their research.
Research.
वो बातें करते हैं तो भी किताबों से करते हैं, you know, वो भी hard core research. So I am sure कि
Exactly. So sir, just यहाँ पे व्यूअर्स के लिए, जैसे मैंने, मैंने आई थिंक एक बहुत पहले एक बुक रीड की थी जनरल जी डी बख्शी की, मेजर जनरल सर की, तो उन्होंने ये चीज़ बताया था, सुभाष चंद्र बोस वाले एंगल में बात हुई थी कि हम क्रेडिट ज़्यादा सुभाष चंद्र बोस जी को नहीं देते हैं, जबकि ये जो एंटायर माइंडसेट है, जो मानसिकता आई कि हम फाइट कर सकते हैं, वो कहीं ना कहीं, और जो नेवल म्यूटिनी भी हुई, वो जैसे आपने कहा कि वो भी सुभाष चंद्र बोस के आइडियोलॉजी में बिलीव करते थे, तो वो वहीं से ही ये मानसिकता एक्चुअली क्रिएट हुई। जब हम नॉर्थ वेस्ट नॉर्थ ईस्ट में जीतने लगे, फिर हमने अंडमान निकोबार आइलैंड में अपना खुद का एक गवर्नमेंट बनाया, वहां पे एस्टैब्लिश किया अपना रूल, तो ये लोगों के लिए, लोग इसको एक विजय की तरह देखने लग गए।
Correct, correct,
तो इसने वो बिलीफ ब्रेक कर दिया कि वी आर कंडीशनड और we are destined to be slaves, like we can also fight back and we can fight back hard and we can win.
correct, true, true, correct.
तो ये माइंडसेट लेके आए। फिर इसके बाद क्या हुआ, जैसे हम प्रूफ्स की बात कर रहे थे कि जब, जब वो टाइम के जो ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर थे क्लेमेंट एटली करके, तो वो इंडिपेंड द इंडिपेंडेंस का जो होता है, the act of independence sign करने के लिए वो जब आए यहाँ पे, तो वो बंगाल के गवर्नर को मिले थे। तो बंगाल के गवर्नर ने एक बुक लिखा, I think somewhere in nineteen seventies उसके बाद, और उसमें गवर्नर ने ये बताया कि उन्होंने जब भी बात किया था क्लेमेंट एटली से, PM of British Great Britain से बात किया था, तो उन्होंने कहा था, मतलब उन्होंने ये बोला कि देखो अब तो आप वॉर जीत गए, गवर्नर साहब ने ये पूछा उनसे कि अब तो आप वॉर जीत गए वर्ल्ड वॉर टू, तो अब आप india को क्यों छोड़ के जा रहे हो?
हम्म,
तो उन्होंने ये चीज कहा, आजाद हिंद फौज, Subhash Chandra Bose is the reason. तो ये उनके बुक में उन्होंने लिखा है नाइनटीन सेवेंटीज में कभी, वो टाइम के मेरे को बहुत फेंटली याद है क्योंकि मैंने बहुत पहले वो किया था। अब वो बुक में ये भी लिखा था कि ऑफिशियल रिकॉर्ड्स है, ऑफिशियल रिकॉर्ड्स मौजूद है रिटर्न, जब यहां पे कम्युनिकेशन हो रहा था, जो ब्रिटिश जनरल्स हो गए, एयरफील्ड मार्शल्स हो गए, ठीक है, ये लोग कम्युनिकेट कर रहे थे बैक होम ब्रिटेन अपने पीएम के साथ, क्लेमेंट एटली के साथ। तो इन्होंने यहाँ की कंडीशन बताई थी कि ये जो म्यूटिनी हो चुकी है और यहाँ पे बगावत पे आ गए हैं ऑफिसर्स, और ये लोग की संख्या इतनी ज्यादा है, आई थिंक कुछ मिलियंस में थे, if not like some five to ten millions में हमारी संख्या थी, और उन लोग कुछ तीस हजार कुछ थे सिर्फ।
hmm, हम्म, correct,
तो उन्होंने बोला था कि अगर पत्थर और डंडे से भी मारेंगे ना तो भी हमें बाहर भगा देंगे ये।
सही बात है,
And this is there in official record कि they were they were like you know communicating with the British PM. तो वो टाइम पे पीएम ने ऑर्डर दिया कि okay we can not fight this war. तो वो फिर बाद में और कुछ प्लानिंग करने लग गए कि अभी हमें कुछ किसी और तरीके से ही देखना पड़ेगा, कोई मांडवली करनी पड़ेगी।
Correct,
So Britishers were always very good at this negotiation, कि आपका फायदा मेरा फायदा सबका फायदा, ऐसा वाला।
true.
बट यहाँ पे अगर आई थिंक लीडर्स लोग ने एक स्टॉन्च ओपिनियन रखा होता कि भाई किसी का फायदा नहीं, हमारे पास इतनी पावर है कि हम खुद अपने लिए लड़ सकते हैं, we don't want your फायदा और योर एहसान।
Very true, very true.
जैसे आपने कहा कि लाइक मिलिट्री और ये हो गए होते तो उनको भागना पड़ता, डील नहीं भागना है अभी यहां से।
भागना पड़ता, सही बात है, भागना पड़ता।
तो वो आई थिंक एक कॉन्सेंट्रेशन शायद नहीं हो पाया, मे बी, पता नहीं इसके पीछे क्या रीजन है।
वेरी ट्रू,
अब बहुत सारे स्पेकुलेशंस आ जाएंगे और हम कोई कॉन्स्पिरेसी थियरी ना निकाल ले ऐसा।
आ जाएंगे। Seriously, seriously. And as, as internet grows और as lot of, lot of content creators come who research, and I'm sure एक दो साल में तो और बहुत कुछ जानने मिलेगा क्या था।
हाँ राइट, क्योंकि सर यहां तक जो है वो उस, उसके फैक्चुअल बेसिस है, उसके पहले क्या हुआ था उसमें बहुत सारे एलिगेशंस है, बट वो पता नहीं कितने सच है।
करेक्ट,
जैसे काफी सारे स्कूल्स ऑफ थॉट्स के लोग हैं, कुछ लोग ऐसे भी बोलते हैं कि हो सकता है कि कुछ हमारे लीडर्स प्लांटेड थे ब्रिटिश, ब्रिटिशर्स द्वारा, ठीक है, आ, ये भी एक स्कूल ऑफ थॉट है।
करेक्ट, करेक्ट, करेक्ट।
और कुछ स्कूल ऑफ थॉट्स ऐसे भी है कि हो सकता है कि, आ, कि यू नो कि, आ, नेगोशिएशंस की वजह से कहीं ना कहीं कि लाइक वो लोग अपने इंटरेस्ट को रिप्रेजेंट करना चाह रहे थे, तो इस वजह से वो लोग india के इंटरेस्ट में नहीं सोच पाए, तो मतलब भारत के इंटरेस्ट में काफी सारे स्कूल, बट
या, या काफ़ी, काफ़ी बहुत सारी पॉसिबिलिटीज है। लाइक इवन अगर आप करंट पॉलिटिकल सिनेरियो देखो, any party for that matter, barring few individuals, everyone has that agenda.
hmm, hmm,
Like अगर आप आज के नेताओं को भी देखो, कोई भी, नाइन्टी परसेंट कि वो अपना एक बैस्टियन बनाएंगे एंड उसको नेक्स्ट चलाने वाला कौन आएगा, उसका ही बेटा या बेटी।
हम्म, हम्म,
सो सिमिलरली, सिमिलरली अगर आज अगर ये माइंडसेट है तो I am sure दो सेट ऑफ पीपल जो होगा वो भी तो कहीं ना कहीं कुछ तो होगा वहाँ पर।
पहले भी रहा होगा, राइट,
इंडियन इंडिपेंडेंस तो ठीक है, you know people were fighting, but when it was, जब वो टेबल पे बैठे होंगे कुछ तो होगा।
हम्म, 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 एग्जैक्टली, एग्जैक्टली।
लेट्स सी आगे क्या होता है फिर।
तो सर यहाँ पर आपने ऑपरेशन एक्स के बारे में बात किया था पहले कि ऑपरेशन एक्स एक ऐसा ऑपरेशन है जिसके बारे में मोस्ट ऑफ दी लोग नहीं जानते, राइट?
हाँ,
आई थिंक बहुत सारे नेवल ऑफिसर्स भी नहीं जानते इसके बारे में, राइट?
वेरी ट्रू।
तो बहुत इंटरेस्टिंग एक्सपेरिमेंट, मतलब, सॉरी, ऑपरेशन है ये, तो इसके बारे में क्या आप थोड़ा डिटेल में बता सकते हो? ऑपरेशन एक्स क्या था बांग्लादेश के against?
So operation X, you know, बहुत प्यारा सा चीज़ है जो मुझे भी नहीं मालूम था। You know, being in navy, only now when I am researching more about naval history, I am reading about maritime history, thanks to few of the people who are there doing it already, तो उनके वर्क्स वगैरह सुन के, and then, uh, uh, there is an book by Captain M N R Sawant and, uh, Samant and Sandeep Unnithan बोल के, there is a book called Operation X, you know.
hmm, Okay,
So my reference is from that majority. So 1970, coming back to the war, 1970, Kargil के पहले वाला जो वॉर था, बीच में 1984 में एक छोटा सा स्कर्मिशेस हुआ था india पाकिस्तान का। उसके प-, पहले का जो मेजर वॉर वाज 1971।
हम्म,
Now जो हमारे व्यूअर्स हैं उनको बताना चाहूँगा कि why 1971 war happened in a background.
hmm.
Pakistan was अखंड पाकिस्तान, जैसे अपन बोलते हैं ना, तो it was West Pakistan and East Pakistan.
हाँ। हाँ। Right, Bangladesh plus Pakistan.
तो West Pakistan यहाँ, ईस्ट पाकिस्तान यानी बांग्लादेश, बीच में हमारा ये था।
Yes. हाँ।
वो दौरान india का एक, you know, airplane was hijacked and that was taken to Pakistan, you know, बड़ा ह्यू एंड क्राई हुआ।
hmm.
Then India put a sanction कि पाकिस्तान को हम हमारे एयर स्पेस यूज़ करने नहीं देंगे। ना फॉर एग्जाम्पल कोई वेस्ट पाकिस्तान से ईस्ट पाकिस्तान जाना चाहे तो उसको पूरा श्रीलंका से होके जाना पड़ता था।
हाँ।
वी सेड नथिंग डूइंग, हमारा एयर स्पेस नहीं देंगे करके because of this incident.
हाँ। Hmm.
Now West Pakistan is, is predominantly, uh, Urdu speaking and you know Pathans and वो, and East Pakistan is, uh, Bengalis.
Yes. Punjabis, Bengalis.
तो there were already a difference, only जो तार जोड़ के रख रहा था that was religion, you know, in terms of Islam.
हाँ।
Uh, but, uh, West Pakistan was dominating East Pakistan. बोला था कि हम हैं, everything will be followed us, Urdu will be the official language.
Superior. हाँ।
And वहाँ वो लोग तो बेचारे बंगाली स्पीकिंग थे।
हाँ।
एंड, uh, you know like, uh, बोलते हैं ना, इकोनॉमिकली दे वर स्ट्रांग, इनका कोई ध्यान ही नहीं दे रहा था इधर।
हाँ। हाँ।
एंड धीरे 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 that started spiralling, similar to 1946 में जो म्यूटनी होती है ना, mutiny started spiralling up.
हाँ। Yes.
And, uh, uh, Awami League was the party which came up. तो वहाँ पर बांग्लादेश में मुजीबुर रहमान जो है, he was the leader for them.
हम्म।
धीरे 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 that Bangla movement started, you know, Bangla movement, uh, that's why it's called Desh Bandhu also.
hmm. Hmm.
Uh, Mujibur Rahman is also called that, Bangla Bandhu बोलते हैं उसको, because he was the person who started fighting for the cause of Bengali Muslims.
हम्म। Hmm.
Now this Pakistan realized, West Pakistan ने realize किया कि यहाँ तो लोचा हो रहा है करके, and ये द, इनको अगर क्रश नहीं किया अभी तो ये लोग they will be this thing.
हाँ। बढ़ेंगे।
So they started sending the troops to East Pakistan.
Hmm.
They started already military base थी वहाँ पर, उनको स्ट्रेंथन करना चालू किया और वहाँ बोले कि जो भी मोमेंट होगा गवर्नमेंट के अगेंस्ट उसको मार दो, पकड़ो, दबा दो।
हम्म। दबा देंगे।
और वो वहाँ के बहुत सारे लोग तो अनपढ़ गवार type.
Hmm.
In that they started doing atrocities. So when I say atrocities, genocide, जो भी आवाज़ करते हैं मार देते हैं उनको।
hmm. ओ।
They started raping womens, childrens, you know, इतना हद तक ये हो गया था।
hmm. हम्म।
कंबाइंड विद दी फैमिली, जो वहाँ पे ये हुआ था, अकाल पड़ी थी बांग्लादेश में, lot of people were dying.
hmm.
And फिर क्या हुआ कि जब जनरल इलेक्शंस आए, जनरल इलेक्शन आया तो पूरा चेंज हो गया, you know, Pakistan as a whole election happened.
हम्म।
I will be surprise कि Awami League won that election with major से। तो अब क्या हो गया कि गवर्नमेंट तो उसका आएगा वहाँ पर, तो, तो दिस गाय सेड कि bullshit, balls to the election.
हम्म। गवर्नमेंट का ही आइडियोलॉजी आ गया। हाँ। हाँ।
हमारा जो हम बोलेंगे वही होगा करके।
हाँ।
And they arrested Mujibur Rahman, उसको अरेस्ट करके कहीं रख दिया।
हाँ।
That started a mass movement in Bangladesh, East Pakistan then.
hmm. Hmm.
And फिर West Pakistan started beating them, atrocities, road पे लाना, घर जलाना, ऑल those thing.
hmm.
वो फियर में people started migrating East Pakistan, Bangladesh से they started coming to India, अपना जो you know West Bengal and Tripura वहाँ सब।
hmm. हम्म।
तब तक india ने अलाउ किया, Indira Gandhi allowed them to come, but एक टाइम के बाद रियलाइज किया कि साला ये लोग अपने ही इतने लोग हैं, ये लोग भी आ रहे हैं, the economic situation in our country was also not that great, सब कुछ चल रहा था, political instability and you know so वैसे वैसे वैसे।
हम्म। हाँ। Plus political instability, vote banks and all that. Hmm.
Then Pakistan was also trying, West Pakistan was also trying to play fiddle with India, India को भी परेशान कर रहा था यहाँ। Then we decided कि we were contemplating war को जाना है, नहीं जाना है, नहीं जाना है।
Hmm.
At the same time Indian Navy took that एक यू नो हाई लेवल की मीटिंग हुई और बोला कि before the actual war starts we have to do some covert operation, you know overt होता है और कोवर्ट होता है, तो कोवर्ट ऑपरेशन, कोवर्ट ऑपरेशन हम डायरेक्ट तो नहीं कर सकते।
Hmm. Hmm. Hmm.
तो नेवी ने क्या किया, navy established a cell under जो एडमिरल नंदा थे, एस एल नंदा, तो 1965 में when the war happened, so navy was playing a defensive role, you know, and that time navy ने कहा भी था कि हमको चांस दो, we want to be offensive, we are navy, हम पीछे बैठ के देख नहीं सकते कि आर्मी एयरफोर्स सीन कर रहा है और हम लोग पीछे बैठ के मस्त देख रहे हैं।
Hmm. Hmm.
So that time they said नहीं नहीं नेवी है, आप पीछे रहो, you be defensive.
Hmm.
So that time Admiral Nanda had express that कि जिस दिन भी नेवी को मौका मिलेगा घुस के मार देंगे करके।
Hmm.
And 1971 you would have heard and seen कि जब navy actually went into Pakistan, West Pakistan, Diwali हुई वहाँ पे, you know, पूरा जला दिया।
Hmm. Hmm. Hmm.
That was, that's why the Navy Day we celebrate on 4th December, you know. So one of those significance of Navy Day is 1971 में when Navy went for war with Pakistan, we burnt, we burnt entire thing.
Hmm. Hmm.
Karachi जला दिया, गाजी डुबा दिया, so many ships we burn, ये बहुत सारे cities को हमने बॉम्ब कर दिए।
Hmm.
एंड वो जो दिन था, that is why the Navy Day is celebrated on 4th December, culmination of Operation Trident and Operation Python, ऐसे बोल के दो ऑपरेशन हुआ था Pakistan के आगे।
Hmm. Okay.
So that is why we celebrate. So that was the vision in 1965 कि हमें मौका दो, तो, तो हम 97, 71 में हमने कर दिया।
Hmm.
So now coming back to that same, so before that 71 war ये हुआ, तो नेवी का जो एडमिरल एस एल नंदा थे, S M Nanda, he formed a team of naval divers, diving branch. अभी जो marine commandos मार्कोस जिसको बोलते हैं, so they were initially divers. Divers are also you know extremely physically tough branch. आपको 10-10 किलोमीटर स्विमिंग वगैरह करना पड़ता है, very very tough life, you know, they have to deep dive, ये करना पड़ता है। तो गिन चुन के एक 25-30 लोग ही थे नेवी में who were that. So navy decided, इन्होंने ये किया कि यार बांग्लादेश को अगर बचाना है ना, पाकिस्तान के पूरी, Bangladesh is a riverine country, you know, पूरे रिवर्स के नेटवर्क है, तो पाकिस्तान के जो शिप्स है, बोट्स है और मर्चेंट शिप्स आते हैं, ये सारे उसके पोर्ट पे उनका जो खाना पीना सब, you know everything. Pakistan के जो सोल्जर्स थे जो ऑलरेडी बेस्ड थे वहाँ, उनके लिए वेपन्स आना, उनके लिए खाना आना was through that you know sea से आएंगे शिप, फिर फिर ट्रांसफ़र होगा, फिर रिवर में जाएगा, रिवर के रिवर नेटवर्क से होगा। तो इन्होंने डिसाइड किया कि अगर ये करना है तो पहले इनके पूरे शिप्स और उसको वो चैनल को तोड़ना है करके। अब करे कैसे, हम डायरेक्टली तो we are not in war, तो हमारे सोल्जर्स, हमारे नेवल सेलर्स तो कर नहीं सकते। देन दे डिसाइडेड कि ऑलरेडी इतने सारे बांग्लादेशी अंदर आ रहे हमारे यहाँ, तो ऐसे तो चलेगा नहीं, so let's train them, let's train them to fight their own war. And that's why even today Bangladesh, ठीक है क्रिकेट में हमसे कभी कभी साला सीना तानता है, but they have to realise कि who we are for them, right, हम बाप है बाप ही हैं करके, so that they have to realise. So what we did, we formed a team in a place towards that, एकदम बॉर्डर पे, उस साइड पे वी फॉर्म्ड अ टीम, एक naval diving team under a very eminent naval officer who later retired and Captain M N R Sawant बोल के, उनको हैंड पिक किया गया। And there was Captain Mihir Roy बोल के, he was a Bangla speaking, Bengal, most of them were Bengali speaking because they need to know ना, वो बांग्लादेशियों को ट्रेन तो करना है तो बंगाली स्पीकिंग होना चाहिए। So they were their group of officer, Lieutenant Kapila बोल के, लेफ्टिनेंट समीर दास ऐसे। So they started training, they recruited this 19 years से लेके 23 years old Bengali boys and you know young youth. उनको तो फ्रीडम फाइट था, उनके लिए तो it was a freedom fight, but कैसे करें तो एक्सपर्टाइज हमारा। So we started training them, we started we उनका हमने वहाँ एक बेस बनाया, किसी को मालूम नहीं, एक आर्मी के, हमारे आर्मी के अंडर ही एक यूनिट बनाया नेवी का, एंड वहाँ 10-10 किलोमीटर की रनिंग होती, you know physically for them it was, and it was a very short, 4 महीने में आपको ये ऑपरेशन करना था। तो 300-300 के बैच में ट्रेन करते थे, and they started training people for swimming.
रिवर स्विमिंग, और स्विमिंग भी ऐसे नहीं कि, uh, 500 metre, it was like five five ten ten kilometres की स्विमिंग।
हम्म। Marathon. हम्म।
एंड पहले स्विमिंग हो गया, then they started teaching them clandestine operations, you know, with, uh, diving, जो एबी फिन है वो सब लगा के।
Bomb.
और ये था इनको कि इनको जाके बॉम्ब करना है, पाकिस्तान के जो शिप्स हैं उनको उड़ाना है। अब वो कैसे उड़ाएँगे?
हम्म।
They need some, you know, explosives.
Explosive.
So there is something called limpet mines. Limpet mines is a mine, explosives होता है, और वो अगर it's like a magnetic thing, you know, world war 2 के टाइम वगैरह यूज़ करते थे।
Hmm,
This was developed indigenously in India, क्योंकि वही प्रोटोटाइप लेके हमने हमारा R D R D Os and R you know N A I Os ये लोग ने बनाना चालू किया।
hmm.
And there was a team working for that. And, uh, ये कैसे होता है कि ये माइन लेके हल्का सा पानी के अंदर जाता है और हल्का होता है, आपको बदन पे लगाना है, अपने बदन पे बाँध के, you have to swim, you have to reach that ship का नीचे टारगेट, एंड आपको जहाज का स्ट्रक्चर पहचानना है नीचे, और फिर वहाँ जाके चिपकाना है।
हम्म।
तो एक, अ, जहाज पे आपको शायद, अ, 3-4 लिम्पेट माइंस लगाने होंगे बड़े जहाज पे, सो दैट जब वो फूटेगा बाद में तो डुप, तो जहाज जहाँ से हो, हल में होल हो गया पानी से, एंड एक तो एक जहाज के लोग मर जाएँगे, ये हो जाएँगे, plus it will block the channel, वो पानी का चैनल, ताकि दूसरा शिप्स ना आ पाए।
हाँ। डिस्ट्रॉय। डूब गया। हाँ। हाँ। राइट, राइट। हाँ।
सो अब एक ही दिक्कत थी कि एक तो 10-10 किलोमीटर स्विम करना है और लिम्पेट माइन ये बांग्लादेशी लड़के लगा के स्विम करके जाएँगे।
हम्म।
एक दिक्कत थी ना कि इसका जो सॉल्युबल प्लग होता है, दैट इज द मोमेंट पानी में पड़ गया तो 30 मिनट का टाइम फूट जाएगा।
हम्म।
30 मिनट में अगर तुम पहुँचे नहीं टारगेट पे, फूट जाएगा।
हाँ।
एंड देन इमेजिन आपको 10 5 8 किलोमीटर, विच वाज इम्पॉसिबल।
वापस जाना है। हाँ।
अब ये लोग बहुत डिबेट कर रहे थे कि इसको करे कैसे करके।
हाँ।
Now very interesting things come here, you know.
हाँ।
Uh, तो ये लोग रात को नेवल ऑफिसर्स ये लोग बैठ के, इनका जो टीम था दारू पी रहे थे, ओल्ड मॉन्क वगैरह, यू नो लाइक। देन किसी ने बोला कि साला, uh, you know how do we sort this out. तो किसी ने बोला जो ये ना कॉन्डम्स लगा देते उस पे करके, <laughs> सॉल्युबल प्लग पे।
हाँ।
कैजुअली बोल दिया कि यू नो लैटेक्स का है, कॉन्डम्स लगा देते उस पे। पहले तो सब लोग मतलब they would have laughed it आउट, दारू चढ़ गई।
दारू चढ़ गई है, दारू चढ़ गई है ज़्यादा।
बट जो उसमें सीनियर ऑफिसर था वो बोला यार ये सही है, not a bad idea, unconventional है कि उस पर प्लास्टिक नहीं कॉन्डम्स लगा दे करके।
Not a bad idea. <laughs> Creative. Hmm.
And it actually did, they started using condoms to you know वो जो लिम्पेट माइंस का सॉल्युबल प्लग पे। पहला उन्होंने ट्रायल मार के देखा, इट वर्क, मतलब वो बंदा स्विम करके लेके गया कहीं, तो एक डमी टारगेट पे लगाया, वहाँ पहुँचा तो उसने वो निकाला और लगा के वापस आ गया। एंड व्हेन ही केम तो एग्जैक्टली वॉट एवर टाइम था 30 minutes After the remove, और उसके बाद फूट गया।
30 minutes after removing.
तो बोला कि बॉस दिस इज वर्किंग। तो ये लोग ऐसे बहुत ट्रायल रन मारे, And then they started suddenly, because it was a very covert operation, navy में भी किसी को नहीं पता ये operation those time, only that set of 20 people know.
Hmm. Army के लोग ने नेवी छोटे सा ऑफ शूट नेवी बना दिया।
हाँ, सिर्फ वो जो आर्मी के जो भी थे एक दो लोग, उसको पता है कुछ हो रहा है।
हाँ। हाँ।
नेवी के हेडक्वार्टर्स में भी सिर्फ जो एडमिरल थे उनको, मिहिर रॉय और ये पाँच छह लोग, nobody knows what is happening.
हाँ। Hmm.
Okay, suddenly ये team is sending proposal for huge containers of car, बोलते हैं ना डब्बे डब्बे कॉन्डम्स का।
कॉन्डो।
तो फिर यहाँ साले नेवल हेडक्वार्टर्स में परेशान, ये लोग क्या करने भेजा, कर क्या रहे लोग करके ना। <laughs> दे स्टार्टेड आस्किंग कि bastards what are you doing करके, you know. Then they said कि नहीं, nothing sir, nothing wrong, but ये है करके। एंड that worked phenomenally. तो ये लड़के क्या करते थे, so when the when the actual covert operation happened, so this boys used to swim deep, और इनका नेटवर्किंग भी था, मुक्ति बाहिनी बोल के, there was a you know Bangladeshi liberation force, जैसे फ्रीडम फाइटर्स के, they were form, they were supporting the logistics, you know, इनको एक पॉइंट पे लेके जाके लॉन्च करना एंड ऑल, उनका इंटरनल नेटवर्क था।
hmm.
So this boys used to go swim, limpet mines निकाल दिया, लगा दिया, तीन तीन चार चार एक एक at a time two to three limpet, three four they used to carry on their body, लगा के वापस।
hmm. हम्म।
थोड़ी देर के बाद वहाँ के जो पाकिस्तान ने भी when they are relaxing and all, you know, धपाक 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 फुट रहा है। एंड then they realise कि then on that first set of ये, I don't remember the exact date, that day there was some 14 to 15 explosions. ये लोग तो बौखला गए एकदम, मतलब हो क्या रहा है करके, you know. So that happened. एक तो शिप्स वगैरह damage, so the merchant ships which was coming, जो लॉजिस्टिक बाकी कंट्रियों से जो, उनकी भी फट गई, बोला कि हो क्या रहा है करके, उनका cargo and all. So they started avoiding कि नहीं हम आएँगे नहीं यहाँ पे।
हाँ।
इंश्योरेंस डबल हो गया, हाँ, insurance company started you know charging double triple for any ship coming into this this thing.
इकोनॉमिकली भी इफेक्ट करने लग गया। हाँ।
So they, फिर पाकिस्तान ने विजिलेंस बहुत स्ट्रांग किया ये। फिर ये लोग रुके थोड़ा दिन, पंद्रह बीस पच्चीस, जैसे ही रिलैक्स हो गया फिर से अटैक मार दिए, another set of 20 ships going down.
हम्म।
And this happened, this created a huge uh, this thing, and that gave confidence to Bangladeshi uh, uh, this thing.
Liberators.
And this incidentally, ये जो उसमें से आठ जो मेन बांग्लादेशीज थे, they were Pakistani Navy submariners.
हम्म। हम्म।
वो एक uh, पाकिस्तानी नेवी सबमरीन थी मंगरो बोल के, so they were that crew of that Mangro.
हम्म।
And when that liberation of Bangladesh, जब बांग्लादेश में इतनी अट्रॉसिटीज चल रही थी, इनके फैमिली वालों को भी किसी किसी को रेप किया था, that offset them.
hmm. हाँ। They had that natural agenda.
तो वो लोग फ्रांस में, जब पाकिस्तान की सबमरीन फ्रांस में था, तो दे डेजर्टेड दैट सबमरीन, और उनको आटो को लाने में India help them, you know, through that diplomatic channel, through all those दो दो कंट्री में छुपा के यहाँ ला के फिर इनको ट्रेन करना।
हम्म। हम्म।
And one of them rose to be a commodore in the Bangladesh army later, commodore Chaudhary बोल के।
Okay.
So this was that trigger which gave them. And of course, thereafter 1971 में Indian Army attacked and uh, we that was a huge surrender in the history. 95,000 soldiers surrendering at a time. A very famous photo है वो, वो नियाजी signing, you know, surrender का जो ये है. So that is how this, and that was the first covert operation by a naval diving team, now called Marine Commandos, which nobody knows in the history of war.
hmm. hmm.
Important perspective.
Right, right, right. मतलब किस तरीके से इसमें दो चीज़ें, एक तो एक क्रिएटिविटी है और दूसरा सीक्रेसी है, राइट?
Creativity, secrecy, seriously.
कि इट्स लाइक, uh, वो क्या किसका कहावत था, आई थिंक कोई एक चाइनीज फिलोसोफर, कोई पॉलिटिक, पॉलिटिकल फिगर का एक कहावत था, it doesn't matter whether the cat is black और white so as long as it catches the mice, right?
Mice, true, true, true.
तो ये चीज़ है,
इसमें एक मस्त एक एक और एक यू नो एक ऑफशूट है. There was so many of the naval personnel got Mahavir Chakras in that. Mahavir Chakra is the second uh, you know highest gallantry award after Paramvir Chakra.
highest honour. हम्म,
तो एक इसमें एक चिमन लाल बोल के एक नेवल सेलर थे, पेटी ऑफिसर.
हम्म,
तो he was suppose to train Bangladeshi लड़कों को, एंड वो इतना घुल मिल गया ना उनको, तो ये लोग से ना लुंगी और बनियान में ट्रेन करते हैं. Unlike the even the naval personnel of India, they were also training in lungi and baniyan.
हम्म,
Covert था, किसी को मालूम नहीं पड़ना चाहिए लोग ऑफिसर्स हैं.
हम्म,
तो इंडियन नेवल ऑफिसर्स और सेलर्स का रोल बहुत क्लियर था कि आपको कहीं एक्सपोज होना नहीं है, आप इनको लॉन्च पैड तक लेके जाओगे, इनको छोड़ दोगे, then they have to be on their own and you have to wait and watch.
हम्म, हम्म, हम्म,
तो ये इतना घुल मिल गए चिमन लाल इनसे, लाइक अ ब्रदर, उनको लोग भाई बोलते थे, बड़े भाई, you know something in their language.
हम्म,
तो ये जब उनको वहाँ छोड़ने गया बॉर्डर पे, उनका एक ऑपरेशन होने के बाद वो लोग इससे एकदम रोने धोने लगे, गले विले मिले, बोला कि आपको हम कैसे छोड़ सकते हैं भाई, आप ही सब। तो ये एकदम इमोशनल लोग, ये भी उनके साथ चला गया, was not suppose to go.
हम्म, हम्म,
तो ये भी लुंगी बनियान में उनके साथ जाके he also attacked few this thing.
हम्म,
And then Indian Navy was in a state of this thing कि साला अगर पकड़ा गया तो people will come to know we are training them करके।
हाँ, हाँ,
तो ये मिसिंग इन एक्शन हो गया, ये हो गया। फिर एक आध पंद्रह बीस दिन के बाद ये कहीं से तो घूम घाम के you know he came back.
हम्म,
And then navy पहले तो डिसिप्लिनरी एक्शन लेने वाली थी because you are not suppose. So he got emotional, बोला उनके फ्रीडम स्ट्रगल में उनका रोना धोना देख के मुझे भी भावुक हो गया।
भावनाओं में बह गया। हाँ,
And he also went and fought with them.
हाँ,
So he is also treated as a Bangladesh freedom fighter and he is a Mahavir Chakra.
ओ,
India gave him Mahavir Chakra. Bangladesh का तो वो अभी he is like a दामाद for them any time, you know.
हम्म।
So that was one interesting perspective.
So marcos commandos करके एक बहुत ही पॉपुलर कमांडोज का चेन है। सो uh, इसमें बहुत सारे लोग ये रियलाइज नहीं करते कि marcos commandos actually navy से रिलेटेड है। So they are an offshoot from navy and marcos commandos का एक सिग्निफिकेंट रोल था when when it came to 26/11 attacks में जो रेस्क्यू ऑपरेशंस किए गए थे, जो relief provide किया गया था।
Correct, correct,
तो ये marcos commandos if they are offshoot of navy then how are they so powerful on land? क्या उनकी ट्रेनिंग की जाती है लैंड के हिसाब से? उनकी ट्रेनिंग कैसे डिफरेंट होती है from navy?
correct. So, uh, again, to give you a background, so we have special forces in Army, Navy, Air Force.
Hmm
Army का special force we call Para SF. Navy का we call marine commandos, marine मतलब पानी, marine commandos, and Air Force का we call Garud.
hmm Hmm
And there are also special forces in the paramilitary, जो BSF हुआ या CRPF हुआ, उन सब का भी अपना अपना एक special, special forces are the special people, you know.
CRPF
So when we say special people, हाँ, ये लोग नेवी, आर्मी, एयरफोर्स में लाइक हम सब है, we are all officers and men, हमें एक ऑप्शन दिया जाता है कि do you want to opt for special forces, everyone get that option.
situation हिसाब से। hmm hmm
Now special forces में जाने के लिए इतना टफ स्ट्रिंजेंट रिक्वायरमेंट होता है, इतना टफ, मतलब ना वो जो आपको छः महीने की जो ट्रेनिंग होती है, जो भी जिसका भी है, आपको भूत बना देते हैं, you know.
हम्म हम्म हाँ। <laughs>
ऐसे भूत बनाना मतलब हंड्रेड किलोमीटर्स ऑफ रनिंग, वो सब लेके, नींद तीन चार पाँच घंटे नींद, प्लस आपको पैरा जंपिंग होता है।
हाँ। ओ
Every special forces guy have to do para jumping, you know, air से, क्योंकि अगर मैं एनिमी टेरिटरी में जाता हूँ तो I should be capable of air drop.
hmm Hmm
So every para guy, uh, of all the services has to be, uh, uh, you know, uh, they have to have this, uh, para jumping का experience, right?
para jumping.
Then comes the Navy. Why Navy is special? Because we are, uh, a water force, marine जिसको बोलते हैं ना, तो हमारे इसमें swimming is the most, uh, this thing, swimming and swimming related जो भी equipment, weapons होंगे, swimming related operation, you know, swimming for ten ten kilometers, and the land, you know.
Hmm operations.
So वहाँ पे मैं थोड़ा ये करूँगा कि we are also a land force. So marine commandos are, uh, बोलते हैं ना, एम्फीबियस फोर्स है, उन ऊपर भी रहेंगे नीचे भी रहेंगे, जल थल बोलते हैं ना, सब जगह पे।
Okay. Ah. Hmm
So they can, uh, similarly they can attack, uh, a land installation.
hmm
Probably a para SF may not be a great swimmer जो आर्मी वाले होते हैं या एयरफोर्स वाले होते हैं, but navy carry that advantage of being a water force, being on land, being on air, you know. So इसलिए जब 26/11 हुआ था So they uh, marine commandos have, and what attracted, I was in a naval base where it was a marine commando training base.
Hmm.
Though I was from the technical side, but I was with them for two, two and a half years. So मैंने बहुत करीब से देखा उनकी training and all. Like 100 push-ups, knuckle push-ups, इस पे चढ़ना, उस पे, their level of stamina is different. You know, not everyone can.
Hmm.
And उसकी passing rate भी बहुत कम होता है.
हाँ.
Like for that genetically and and uh, uh, अगर 25 लोग ऑप्ट करते हैं, 3 लोग पास होते हैं, एक या दो।
You have to be genetically endowed. Ah.
मेंटली आपको इतना एक एक स्टेज ऐसे रिगरस होता है।
Rigorous.
Then you have to be, sometime you have to be carnivorous, you know, like जंगल में जा रहे हैं, सांप पकड़ रहे हैं, ये कर रहा है, खा रहे हैं।
हाँ. हाँ.
You have to be good at intellectually also good, you know, because you कभी कभी enemy, हाँ, decisions and अब एनिमी टेरिटरी में गए in an operation, so how you behave, so you have to be all-rounder in all, you know, physically, mentally and so 26/11 when it happened, जब बॉम्बे पे अटैक हुआ था, that time uh, generally NSG comes, National Security Guard, Delhi, Agra से आते हैं, but any such thing happened, by uh, till the time they could come, यहाँ जब पहुँच पाए तब तक कौन था?
To take decisions and predict things. Hmm. हाँ. Hmm. Yes. हाँ.
मुंबई पुलिस था। Mumbai police was handling.
हाँ.
Fortunately, unfortunately, they are not equipped, you know, they are policing.
Right.
उनका role is policing. Now they have a commando unit.
हाँ.
They are not supposed to handle this thing.
हाँ.
अब ये हैंडल करने के लिए NSG had to come.
Hmm.
अब NSG वहाँ से आने के लिए there were some delays and all. So the next best option was Marine Commando.
Hmm. Hmm.
Marcos are placed in Bombay में INS Abhimanyu बोल के, there is a place Uran Karanja में.
Hmm.
For them to come to Taj was the easiest, you know, boat से आ गए, hardly 30 minutes में दिया दे.
Yes. Hmm.
And they are also trained for all this operation, you know, land-based intervention, building operation, and yeah.
Hmm.
So they were the first option.
Hmm.
So before NSG came, they held the command.
Hmm.
And they did successfully. They held, uh, we had one Shaurya Chakra also, one of our personal awarded Shaurya Chakra. फिर जब NSG I, so then NSG takes over, you know.
Hmm.
So that is the time when Marine Commandos came into limelight.
Hmm.
जब लोगों को पता चला marine commandos, Marcos है करके, तो who's Marcos?
Hmm.
So ये थे, this are the Marcos. They are very lethal. So we operate uh, in Jammu and Kashmir, जो uh, जहाँ टेररिज्म का हब है.
Terrorist prone areas.
सो नेवी की एक यूनिट, मार्कोस की एक unit is always there in Wular Lake, जहाँ पे पानी का प्रेजेंस होता है.
Hmm.
And we had, we Marcos have gallantry awardees, Mahavir Chakra, Shaurya Chakra and all, काफ़ी किल्स हो जाते हैं टेररिस्ट के. So yes, they are a very special lot, and that is why they wear black dress एकदम, एंड बैच जो बलिदान बैच होता है, इट इज़ वो जब चलते हैं नेवी में भी एज एन ऑफिसर, because मैं तो उनके बेस में था, तो ऑलवेज यू हैव, उनको आप एक अलग नज़र से देखते हो, third part और of power, and it that uniform makes you, navy का यूनिफॉर्म तो मेक यू हैंडसम, this makes you further handsome because आप नो गॉगल मार के ब्लैक ब्लैक कैप है, maroon, they wear maroon badges, berets.
Hmm. हाँ. That aura of power. हाँ। हाँ। <laughs>
Maroon is the special beret for the special forces, you know, only special forces.
hmm.
तो आपने अगर दूर से एक बंदे को मरून देखा मतलब समझ जाने का ही is next level.
Hmm.
So that is Marcos for you.
So what is the army equivalent of Marcos?
So army का it's called para S F, para S F, and air force it's called Garud.
Para SF. Yeah. Garud.
Garud.
Okay.
So देखा तो everyone is you know physically they are all सब कुछ, maybe some would be up and down थोड़ा tough, and we are the one of the toughest special forces in the world, even better than US SEALs, you know.
Training criteria similar होता. hmm. हाँ. Oh, okay.
कि हम लोग कोई भी टेरेन में रह सकते हैं, हम कुछ भी पी सकते हैं, हम गटर का पानी भी पी सकते हैं, झील की पानी भी पी सकते हैं।
हाँ.
यूएस वगैरह में कहते हैं मिनरल वाटर पे जिंदा रहते हैं वो लोग, है ना।
<laughs>
One of my you know friend major Vivek Jacob, उसका एक इंटरव्यू उसने, he is from para S F, तो उसने बोला था कि बोलता है किसी ने यही क्वेश्चन पूछा तो बोला कि अरे सर वो क्या, वो तो साले मिनरल वाटर पे जीते हैं, एक्सरसाइज में आते हैं, हम तो कुछ भी, हम तो वो है रफ एंड टफ भगदड़ लोग हैं करके।
हम्म। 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 हम्म।
And they are the only force in the world, terrorist भी कांपती है इनसे, स्पेशली नाइन पैरा वगैरह से। पैरा एस एफ में भी, मिलिट्री के पैरा एस एफ में there are many units, nine, twenty one, seven five, ऐसे बहुत सारे यूनिट्स हैं, टेन, उनका अलग अलग ही है,
हम्म। और एक यूनिट, एक यूनिट में कितने कमांडोज होते हैं?
वो डिपेंड करता है यू नो हर एक यूनिट का। And based on every one has their own lethality and this thing, special skills.
Special skill.
So nine is regarded, army में nine para is regarded as devils, you know, but everyone is equally ये।
Oh.
So that is, and they are they are सब लोग नहीं कर सकते, सब लोग नहीं कर सकते, they require a crazy mindset, you know, crazy mindset,
Hmm. Crazy mindset. Different from the rest.
different from the rest. I feel fortunate to be with them for two two and half years. उनके ट्रेनिंग बेस में था, तो काफ़ी क्लोज से देखा है।
So now, like, uh, as you also mentioned कि लाइक अगर हम मिलिट्री की बात करते हैं तो आर्मी बहुत ज़्यादा सेलिब्रेटेड है, तो नेचुरली जो भी कोई मिलिट्री में जाना चाहता है तो बहुत सारे मोस्ट ऑफ दी लोग आर्मी के तरफ ही ज़्यादा ग्रेजुएट होते हैं। तो sir, what was like, what was your thinking before choosing a career in navy? तो वो क्या लाइफ का इवेंट था, और did you consciously make that choice कि मैं नेवी के तरफ ज़्यादा ग्रेविटेट हो रहा हूँ, और इट वाज लाइक कि हालातों की वजह से ये चीज़ हुई?
So So my first choice definitely was army, you know, because I'm a 76 born and predominantly raised in 90s.
So why navy? Hmm. Hmm.
So Shah Rukh Khan, uh, you know, I love Shah Rukh Khan, no doubt. Uh, he was the first motivation.
Hmm.
Why? Because his serial Fauji was the first motivation. And he played a character of a, you know, young Fauji uh, brat there, for, for, Fauji officer there. वो serial was very popular among youngsters.
Hmm.
हमारे लिए फौज was, that is the first time I realize कि अच्छा ये फौज करियर ऐसे भी होता है, and their way of life, वो एकेडमी का दिखाते थे उसमें।
Hmm. Hmm.
So my first choice obviously was army, olive green कपड़ा।
Hmm.
Now incidentally, uh, where I was born and brought up, a place called Bhandup in suburb, we lived very close to a naval cant, naval civilian colony है कांजूरमार्ग में, it's called NCH Powai बोलते हैं।
Hmm. Hmm.
वहाँ पे नेवी के सिविलियंस रहते हैं and it is like a barricaded cantt, cantonment है, बिल्डिंग से है, यू नो, जब हम चॉल्स में रहते थे वहाँ बिल्डिंगें होती थी उस ज़माने में, hospitals, ground, swimming pool, those days.
Hmm. Hmm.
हाँ, those days swimming pool was not there, बाकी hospital, community park, you name it, everything was there.
Hmm. Hmm. Hmm.
And as a kid, as a slum kids, हमारा काम ये होता था कि संडे uh, छुट्टी के दिन अंदर कैसे जाना है खेलने के लिए। That was our main adventure and we were successful also.
Hmm.
Naval civilian colony थी तो सिक्योरिटी लैप्सेस हमें पता था कहाँ है, हम जाते थे। And one fine day an incident happened where we were caught playing inside, and एक नेवल ऑफिसर को first time I saw a naval officer, you know, एक जिप्सी से उतरता हुआ with all those whites and whites and goggle, Ray-Ban, एक रेबैन लिखा हुआ, and that was a moment for me.
Hmm.
बोला फक मैन, ये ये होता है थाट करके, वाइट करके ना, green is fine, I still love, I am wearing a green, but white has a, तो इसमें कोई लंगूर भी साला हैंडसम, मतलब मेरे जैसा भी बंदा हैंडसम दिखेगा करके, you know.
क्या थाट है। हाँ। हाँ, हाँ। White has a different appeal, different appeal. हाँ, like even, even if you look at the pilots and all that stuff, एकदम ब्राइट वाइट में एकदम।
Exactly, exactly, bright white, spick span, white जूते, वाइट बेल्ट, वाइट सॉक्स।
हाँ।
बोला कि भैया ये बनना है करके। There was no other thought. उसके पहले नेवी घंटा कुछ पता भी नहीं था।
हम्म।
My of course my mama was a naval sailor, so that was one influence probably.
hmm.
Otherwise this was the moment which change for me. बोला कि नहीं नहीं, अब air force, of course I was not not inclined towards air force पहले से।
हम्म।
सो
एयरफोर्स थोड़ा सा डिस्टिंक्ट भी लगता है, लाइक मतलब ऐसा लगता है जहाज उड़ाना ये सब, लाइक अपने not of not a cup of the tea, I don't know.
<laughs> जहाज उड़ा, बट कुछ कुछ जो यंगस्टर्स होते हैं, those who join air force are really crazy about air force and fighter crafts, you know, like so for me it was navy.
हाँ,
That day it got कि अब ऐसे ही बनना है करके। So probably that was that was
okay. So like you, you have had a very interesting childhood, I would say, because I've seen this on other podcasts as well. Like, uh, so back in the day, like when you were being raised up, so आपके फैमिली में से कुछ लोग थोड़े से क्रिमिनल बैकग्राउंड के थे, राइट? तो उस चीज़ का आपके लाइफ में क्या इम्पैक्ट पड़ा and how was that situation back then and how it is different from now? So आपने दोनों पर्सपेक्टिव्स देखे, like life in that situation as well when you used to stay in chawl, like तो वो एक बहुत ही लाइक वो टाइम पे वो सराउंडिंग भी वैसा होता है और एनवायरनमेंट भी आप पे बहुत एक नेगेटिव इन्फ्लुएंस भी डाल रहा हो सकता है, you know, और अभी का एक एनवायरनमेंट है जो एकदम अलग है।
True. Correct.
So now you speak in schools, some highly regarded schools, privileged schools, with in front of privileged people.
Correct.
So आपकी लैंग्वेज थोड़ी सी अलग हो जाती है, राइट?
Correct.
आपको, आपको अलग पर्सपेक्टिव्स देने होते हैं। So can you like describe both the lives कि how it changed and what was the transition, कि कैसे वो जो एक क्रिमिनल थोड़े से बैकग्राउंड से आप आने के बाद भी आप पेट्रियाटिक लाइन में आ गए।
Correct. So yes, so I was born and brought up in a chawl in Bhandup suburb. और Bhandup of uh, those days uh, was really uh, gangster infectious, you know, like 90s was a gangster का टाइम.
हाँ।
तो हमारी, uh, जहाँ मैं पैदा हुआ, we used to see मारा मारी was very common, you know, like, so मेरे जो चाचा हैं, um, uh, you know, he used to stay with us. Obviously Kerala से आए थे and my father was already there in Bombay.
Hmm.
My chacha was a young handsome guy, you know, uh, पढ़ा लिखा था. He was working in a this thing and typical, this is a typical Bollywood movie होता है ना कि वो शिवा टाइप्स मूवी होगा.
हम्म। हाँ।
नॉर्मल लाइफ, ऑफिस जाता था, आता था, and he was good, body building करता था बंदा, स्मार्ट था, काफ़ी लड़कियाँ, वो मलयाली हिंदी बोलता था, तो lot of girls were you know interested in him.
हम्म।
तो ऑब्वियसली वो ग्लैमर थोड़ा आ गया. एंड ऐसी कुछ इंसिडेंट हुआ, since he was into body building also, so तभी आए गए कैसे स्कूल्स में भी, जब हम स्कूल्स में भी होते थे तो तभी स्कूल के भी गैंग होते थे ना।
हाँ।
I was a decent student, ऐसे ये नहीं, स्कूल के बाहर में भी तुमने किसी लड़की को देख लिया, अरे मेरी गर्लफ्रेंड है, देखा कैसे, बाहर लड़के होंगे डंडा वंडा लेके, या ऐसे भी होगा कि you would have just asked a notebook, तो भी कोई एक भाई वाला लड़का होगा, उस, उससे बात नहीं करने का, someone, so those times you know.
हम्म। हम्म। हम्म।
तो चाचा को भी something happened and he was just a passer by, वहाँ खड़ा था या तो फिर कोई आते आया, बोला कि क्यों देख रहा है एंड ऑल, और मार दिया उसको, दो चार झापड़ सब दे दिया।
हम्म। हाँ।
So his ego couldn't accept that कि कोई मुझे मारा करके, नॉर्मल गाय एंड इंस्टिंक्ट, इंस्टिंक्ट में उसने मार दिया उसको, बॉडी बिल्डर था तो लड़का गिर गया, and that was the first trigger.
हाँ।
And then people, फिर दो लोग आए उसको ढूँढने, फिर उस उनको मारना, यू नो, उनको भी पकड़ के मारे हॉकी विक्की से सब। एंड वहाँ से it all started, you know, it all started धीरे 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 करके स्टार्टेड। पावर का गेम हो गया, And he got it connected to वहाँ के लोकल गून्स पहले कर करके कर करके ही became a big name वहाँ पर, यू नो।
हम्म।
तो मैंने वो पूरी चकाचौंध देखी। I was a favourite boy of, I am the eldest of, you know लड़कों में, फैमिली में। सो उनको तो मैंने बहुत क्लोज से देखा और पूरा जो होता है ना ठाट बाट। फिर हमारे घर पे एक सेक्शन में भाई वाला सीन होता था, like we used to stay in one plus one chawl में।
भाई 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 भाई। <laughs> हाँ।
एक सेक्शन में सलिया होता था, तलवार, hockey, that was very common, you know.
असला बारूद।
And then I saw the gun for the first time होता है ना, व्हेन ही केम होम, तो ऐसे कट्टा।
हम्म। कट्टा।
So I was like very fascinated and he was a very decent guy, very Robin Hood types था, किसी को भी पैसा देना।
hmm.
Later when he grew up तो ही बिकेम वेरी लैविश, लोगों को पैसा बांटना।
हम्म।
एंड अगर वो पहले आएँगे, अगर हमारे एरिया में पहले आएँगे तो उसका एक पहले एक स्वीप टीम आता था तो देखने की सब कुछ ठीक है कि नहीं करे।
हम्म। हाँ।
And I seen him sitting वहाँ पे, एक, एक कट्टा टाइप्स होता था, एक चेयर आके ऐसे कोई चेयर लगाई सिटिंग, फिर कुछ कुछ लोग आएँगे जो भी है, किसी को मारना, किसी को ये ऐसे ऐसे, तो पूरा ठाट बाट में ना। So I wanted to be like him. So my first army तो बाद में हुआ, पहले ये था कि साला भाई बनना है करके ना, गैंगस्टर, बिकॉज लेगेसी थी।
hmm. हाँ।
तो what you see what is aspire, and एकदम एंड ऐसे था कि ये यू नो फला ये इनका भतीजा है, तो वो वाला ये भी।
और like what you see is what you aspire, so वो टाइम पे एनवायरनमेंट ही ऐसा था।
तो स्कूल्स वगैरह में दो चीज़ें होती थी, लोग डरते थे पहले, दूसरा है कि यू नो मारने वाले भी लोग थे कि उनका नहीं, एंड वी वर डिसेंट, हम लोग ने कभी वो पावर यूज़ नहीं किया।
हाँ।
But my mother was very strict and my father eventually become a political union leader, political नहीं यूनियन लीडर थे मेरे फादर। तो पूरा माहौल घर का वैसा था, पुलिस का घर पे आना was very common, you know, father को उठाने, कभी चाचा को उठाते, तो हमारे घर पे पुलिस आके बाद में बाद में चाय भी सब पीती थी, बैठती थी, चाय चलो करके चलो।
हम्म। हम्म। पहले चाय पीती थी फिर बाद में चलो भी।
So they were that, so we used to see all this.
<laughs> हाँ।
Mother thought कि भैया ये लड़के ना सब निकल जाएँगे करके, वेरी इजी ना ये करना।
हाँ। हाँ हाँ।
And then she started shielding us कि पढ़ाई पे ध्यान दो and all. And eventually my uncle got shot, मतलब यू नो गैंग वॉर में, uh, ऐसे भी एनकाउंटर का नंबर निकल चुका था उनका, उनका एनकाउंटर तो कभी भी हो सकता था पुलिस से। उसके पहले गैंग वॉर में छोटा शकील के uh, लोगों ने उनको मार दिया, you know. He had some 37 bullets in his body at the age of 37.
hmm.
So that was a shocker. And तभी ऐसे झटका लगा होता है ना। सो आई सॉ जब उनकी बॉडी आई थी तो entire town was there to you know all those thing. So but thanks to my mother, उन्होंने हमें हमेशा शील्ड करके रखा, बोला कि ये लाइफ है, ये ख़त्म हो जाओगे करके।
हम्म।
एंड आई हैव सीन चाचा के भी बेस्ट फ्रेंड्स थे एक दो, उनका एनकाउंटर होते हुए देखा। हाँ, तो All those thing था वो माइंड में।
I think इसमें like most of the gangsters like they have really bad fates, right?
Bad fates या वो मोमेंट्री फेज होता है इसका कि you know फेम का, ग्लोरी का, पीपल लोग डरते हैं, आपको अच्छा लगता है कि लोग डर रहे हैं मुझसे ये वो करके, बट कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं लॉन्जिविटी नहीं है, यू नो जो है they have to be really big, like Dawood and all, जो यहाँ से निकल के कहीं पे भी जाके बैठ सकते।
Most of the like 90 हाँ ग्लोरी का हाँ हाँ लॉन्जेविटी नहीं है। या कि पॉलिटिकल शील्डिंग है ये सारा और
जो छोटे मोटे जो होते हैं ना बीच लेवल के, they get they get gone, you know.
हाँ
अभी भी देखोगे वो टाइम की जो भी डॉन है मुंबई के चार पांच जो है, they are absconding, they are running here and there, ठीक है, they are running their empire.
hmm या
बाकी के जो मिड लेवल, जो second level, everyone is wiped out, nobody is there, you know.
hmm
So वो एक ये था। एंड फिर मम्मी के थैंक्स टू हर, वो पूरा माइंड में पढ़ाई और ये करके धीरे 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 I went to hostel then after for my engineering, and totally फिर cut off.
हाँ
I was in my third year when he got shot, when he was killed.
hmm
फिर धीरे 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 वी गॉट एलियनेटेड। सो अभी भी भाई वाली वाइब तो आज भी है, because we still go to Bhandup, जो हमारा घर था आज भी।
हम्म
जब यूज़ करना होता है तो वाइब यूज़ करते हैं, तो ज़रूरत पड़ती नहीं है, जब यूज़ करना तो, तो यूज़ कर लेते हैं।
हम्म
So when when I I speak to various schools and corporates and all, तो as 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 we say you know podcast अपनी ऑडियंसेस के लिए बात करना होता है, तो when I I went to couple of schools जहाँ पे ना बच्चे इतने होते हैं टपोरी टाइप, अपना बचपन, सो दे ट्राई, ऐसे दसवीं के बच्चे अपने आप को गुंडा समझते हैं ना कि हाँ।
हम्म भाई समझते हैं। <laughs>
मुझे याद है मेरे से पहले किसी स्पीकर को उन्होंने बात भी नहीं करने दिया था, जो नॉर्मल अच्छे अच्छे घर के टाइप्स होते हैं ना, जो स्पीकर जो दे विल टेल कि you know politely good morning we will, आज हम ये बताएं, उनको तो खड़ा है।
हाँ हाँ हाँ
मैं जाते ही क्या करता हूँ, दरवाज़ा बंद कर, बोलता है कि या तो मैं बात करूंगा या नहीं तो बहन जो लात मार के निकालूंगा, this is my language to them and everybody silent.
<laughs>
उसके बाद बोलता हूँ कि तुम अगर ऐसे हो तो मैं तुम्हारा बाप हूँ करके ना, ये चीज़ में I have been from a very different background and they then they hear you know, पूरा सुनते हैं।
ये समझ में आता है उनको।
उसके बाद फोटो आके गले में निकालते साहब आपके जैसे बनेंगे कभी करके। And when you use to when when I speak to a different set of जैसे पॉलिश्ड कॉन्वेंट के बच्चे या you know maybe Dhirubhai Ambani type, उनको भाई गरीबी से कुछ लेना देना नहीं है, वो लोग तो बचपन से पैदा ही मर्सिडीज में हुए, तो you have to speak to them in that ये, you know.
हम्म हम्म
So yeah so it is how you shape up your career, and उसमें ना एक मेंटर एक गाइड का होना बहुत ज़रूरी है।
हम्म
और मेरे लिए my mother was that mentor and guide, and then of course my girlfriend who is my wife.
हम्म
So we like we were boyfriend girlfriend from 11th standard. Uh, you know, I won't encourage that कि my daughter is in 12th standard, so I won't encourage her to do that.
हम्म
But she also played a great uh, role in my uh, my my wife now.
Because वो जानती थी कि हम क्या बैकग्राउंड से, still she preferred to be my girlfriend and, uh, you know they were from a better family, तो that was a good influence for me. उनके सारे my brother in law, sister in law सब पढ़ाकू लोग थे।
hmm.
They used to stay in a building and probably फिर वो, वो एम्बिशन जागने चालू हुआ कि यार कुछ तो करना है लाइफ में।
हाँ।
And of course touchwood, uh, by भगवान का आशीर्वाद या यू नो से एल्डर्स का ब्लेसिंग्स, सब कुछ ठीक ही हुआ। आई डोंट रिग्रेट, बट मैं मेरा past, I am always happy and proud of my past. ऐसा कुछ ये नहीं है कि रिग्रेट मारता हूँ करके, बिकॉज आप देखे हो ना, लाइक मैं तो चौल में रहता था कि बारह पंद्रह बीस पच्चीस घर के उसमें साला एक कॉमन बाथरूम टॉयलेट होता था।
हम्म।
So you know we have seen that struggle. तो आज वो when we are successful in life, हाँ, आज भी पैर ज़मीन पर है, यू नो लाइक ओके करके you had gone through that.
पाँव जमीन पे रहते हैं।
That's it.
Exactly, like I have seen this pattern among many people. Like जो भी जिसको भी ऐसे प्लेटर पे मिल जाता है ना सक्सेस, तो he doesn't have that little grounding, groundedness, right?
Correct, true,
कहीं ना कहीं वो हो जाता है because they don't have that perspective कि how is, how does it feel to live in a very unprivileged, uh, situation, right?
true, exactly,
So वो एक एडवांटेज ही है। And it's like whether it's thick, whether it's thin, different textures के एक्सपीरियंस आई बिलीव कि वो हमेशा लाइफ में एड ऑन ही करते हैं।
very true, very true, add on कर जाता है,
एंड ऑल्सो दिस ऑल्सो, uh, हाईलाइट्स कि लाइफ में हमारा सराउंडिंग ही सब कुछ होता है, right?
सही बात है,
Because a person can be ambitious, but if he is in a circle जहां पे थोड़ा सा क्रिमिनल टाइप वाइब है, he will become ambitious to become something like a भाई, but that same ambition can be channelized in a better way if the environment is right.
exactly, exactly, environment is right, very true, very true. क्योंकि मेरे, मेरे दोस्त है अभी भी, बहुत सारे दोस्त है अभी भी, वहाँ पे मैं जाता हूँ Ganesh Chaturthi and all, we are still part of that. मैंने देखा मेरे जो बहुत सारे दोस्त हैं, काफ़ी लोग अभी भी गलत लाइन में रह गए, कोई you know they couldn't success, कोई किसी का डेथ हो गया, यू नो वही लाइन में जाके।
Hmm.
So many of them got successful, many of them you know मेरे जैसे जो है, many of them got educated, they are, they are much qualified than me.
Hmm.
So it's all about surrounding and मौका सबको मिलता है, यू नो मौका सबको मिलता है।
हाँ।
वो मौका फर्स्ट इज कि यू शुड नो कि ये मेरा अपॉर्चुनिटी है और फिर वहाँ से लेके जाना चाहिए, नहीं तो मौका आया और आप रह गए वैसे तो देन परख नहीं पाएंगे, तो फिर यू नो सी वो बोलते हैं ना, किसी ने बोला है कि कैसे पैदा हुआ और क्या सिचुएशन में रहे वो आपका चॉइस नहीं था, बट कहाँ जाना है कैसे मरना वो आपकी चॉइस में है।
हाँ। परख नहीं पाते बहुत लोग, वो हाथ में नहीं है। हाँ। हम्म।
So you have to work on that, that is what.
So sir, like आपका एक साइड है जो बहुत ही इंटरेस्टिंग साइड है, वो है एक मैराथनर का, राइट? सो जैसे हमने ऑडियंस को पहले इंट्रोड्यूस कराया था कि लाइक आपने डबल मैराथन्स रन किए, ठीक है, I think, uh, in South Africa, right?
Correct, that's right,
So ये साइड क्या है, why are you so passionate? Because you have also written a book called, uh, अ, भाग, राइट।
correct, भाग,
सो इतना पैशनेट मैराथनर आप लाइक कैसे बने, कैसे बन पाए from being from an like from a military background, and like ये जो पैशन है और ये जो माइंडसेट है वो कहाँ से आया इस चीज को लेकर?
correct करेक्ट। सो ना क्या होता है, हमें लाइफ में कुछ मिलता है ना जो इजीली मिलता है तो हम उसको ग्रांटेड ले लेते हैं ना।
हम्म, हम्म,
जैसे अभी, अभी हम फॉर एग्जांपल हम घर में रह रहे हैं मम्मी पापा के साथ, मम्मी खाना दे रही है टाइम, ये खा ले खा ले खा ले, तो अपने को लगता है कि यार ये तो मिलेगा ही ना, so we take it for granted.
हाँ, हाँ, मिलेगा ही। Hmm,
That is when you, जब आप अब्रॉड जाते हो, कहीं हॉस्टल जाते हो, तो आप यू स्टार्ट मिसिंग दैट कि यार मम्मी तो देती थी, डैडी था, केयर होता, अभी खुद करना पड़ता है।
हम्म, Right,
Similarly for me when I was in navy, तो सारी अपॉर्चुनिटीज़ थी, you know, to run a marathon, to ये।
हम्म,
अब क्या होता है ना कि कोई चीज़ आप पे फोर्स किया जाओ, जब फौज में होते हैं ना तो आपको running is forced on you कि आपको साला ये टाइम में पाँच किलोमीटर भागना ही है, that's no choice, you know, like whatever twenty one twenty two minutes का हमारा होता था, and you, you start running because आपको टाइम में आना है, नहीं तो नहीं आएगा, आपको मालूम है कि पनिशमेंट मिलेगा।
हाँ, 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 हम्म,
वो प्रोसेस में you start hating that thing.
हम्म,
तो मैं रनिंग हेट करता था till the time I was in फौज, I use to hate running.
हाँ,
कोई मुझे ऐसे बुला लेना, चल रन को चले, बोले जाना यार टाइप्स ना, why are you bothering me,
हम्म, हम्म। I think 90% लोग दे जस्ट हेट।
correct, they just hate.
हाँ,
अब ये, अ, और सब कुछ फ्री में था।
हम्म,
Had I wanted to run a marathon, तो नेवी वुड, नेवी मुझे स्पॉन्सर कर सकती थी तभी, दोज डेज जब मैराथन इतना फेमस नहीं था।
हम्म, हम्म,
फिर मैं जब फौज से बाहर आ रहा था तो something happened to my health.
हम्म,
दस साल की सर्विस के बाद when I was coming out, तो I started putting on weight, और मुझे समझ में नहीं आ रहा।
हम्म,
पहले मुझे लगा कि पार्टीज बहुत हो रही है, सेंड ऑफ हो रहा है, दारू बहुत हो रहा है, खाना बहुत हो रहा है।
हाँ,
I am a foodie, I love food.
हम्म,
धीरे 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 दैट वेट जहाँ सेवेंटी एट एटी था, इट स्टार्टेड एटी फाइव हो गया, कभी कभी नाइन्टी हो गया, पता नहीं चला। एक ऐसा स्टेज आया कि I was hundred plus, hundred seven.
ओहो,
Last weight, the highest weight I reach was hundred seven, and you was like uncle बन दिखता था, यू नो, लाइक यूनिफॉर्म तब तक तो निकल गया था।
hmm, हम्म,
Waist size was like, last waist size was like forty two and all, forty two, you were actually looking that. मेरे अगर पहले के फोटोज वगैरह देखोगे बीच में, देन आई रियलाइज एक मेरा डॉक्टर फ्रेंड है नेवी में, जब मेरा रिलीज मेडिकल सब हो गया, ही सेड कि बॉस गड़बड़ है।
हम्म, हम्म,
तो मेरा जब रिलीज मेडिकल में पता चला कि I have got hypothyroid, so I am a hypothyroid, right.
ah, okay,
और इतना ज़्यादा था थायराइड He said me one thing, बोला फिर भी फिर भी आई वाज कैजुअल।
सो हाइपर और हाइपो।
हाँ, so thyroid is a condition which is your you know thyroid deficiency जिसको बोलते हैं।
हम्म।
हाइपो होता है और हाइपर होता है।
यस।
हाइपो में you tend to gain weight, हाइप हाँ, और हाइपर में you tend to lose weight क्योंकि एक्स्ट्रा ज़्यादा पैदा होता है।
yes, तो थायराइड कम पैदा होता है। lose weight. हाँ,
It's a you know body का mechanism.
डिसफंक्शन है हल्का सा।
Basically iodine deficiency, it comes due to stress, कभी कभी जेनेटिक होता है, you know hormonal fluctuation and lifestyle और फूड व्हाट वी, आजकल इसलिए बहुत कॉमन है, पहले कॉमन नहीं होता था।
hmm. Hormonal fluctuations, stress also. या हम्म। राइट।
तो मेरा जो स्ट्रेस लाइफ था नेवी में, you know towards my appointment काफ़ी ये, so I started putting weight.
हाँ।
जब मैंने मेडिकल में पता चला कि ये है, तो माई डॉक्टर, उसके बाद भी मैं दारू वीरू कंटिन्यूस था, ठीक है हो रहा है हो रहा है।
हम्म।
तभी डॉक्टर फ्रेंड ने बोला कि यार if you continue at this rate आप आपकी बेटी को बड़े होते हुए नहीं देखोगे। I had a daughter small that time, now she is eighteen.
हाँ।
तभी दैट हिट मी बैड, बोला कि कुछ तो करना पड़ेगा लाइफ में।
हम्म।
एंड देन फौज में दौड़ते तो थे ही पहले, सो आई वाज अ एक्स, फिर uh, मुलुंड में भी गॉट सेटल्ड।
हम्म। हम्म।
फिर मैं वॉक करना चालू किया, वॉक करने चालू किया, एक दो वीक में I started losing weight, hundred seven से हंड्रेड फोर फाइव ऐसे एक दो किलो कम हुआ, because it's a water retention ना end of the day.
हम्म। Right right right.
तब जब वो वो हुआ ना तो आई स्टार्टेड लविंग इट, बोला मज़ा आ रहा है करके।
हाँ।
फिर I was a gymmer, passionate gymmer पहले से, बट वो सब छूट गया था।
हम्म।
धीरे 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 I started you know walking, walk कभी रन कर लेता कॉम्प्लेक्स के अंदर ही। देन धीरे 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 वेट स्टार्टेड, ये I started enjoying, and that was the time जब ना marathon as a sports India में पिकअप हो रहा था, you know.
हम्म।
And then somebody I got someone who said कि मेरे साथ चल, मैं कोच भी हूँ, I will. So I started enjoying that. और वो बार्गेन में ना वेट काफ़ी कम हुआ, so you started getting back to life normal.
हम्म।
So आपका वेट भी कम हो रहा है and you are enjoying life, दारू भी पी रहे हैं, सब कुछ हो रहा है, सब कुछ चल रहा है, दवा भी हो रहा है अभी, and then you started enjoying.
Energy levels बढ़ बढ़ जाते हैं। हाँ। हाँ।
So it's like a gym, like you are a gymmer. So अपने को जिम अगर नहीं किया एक दिन तो यू गेट ना कुछ तो मिसिंग ऐसे लगता है, वो जो रश होता है ना, adrenaline rush.
हम्म। मिसिंग है, राइट। हाँ।
And then running is also like that, अगर आप डेली रन करोगे नहीं करोगे ना, यू स्टार्ट मिसिंग समथिंग.
हाँ। हाँ।
तब मैराथन्स भी आ रही थी, देन पहला बार बहुत टाइम के बाद दस किलोमीटर रन किए तो यू नो, एंड फिर मेडल्स देना चालू किए। तभी ना मैराथन रन के बाद everyone used to put a medal, so that coupled, so बहुत सारी motivation.
हम्म।
And then you started meeting people. जब रन करते थे रोड पे कोई मिल जाता, कोई एक सिक्सटी फाइव ईयर्स ओल्ड का अंकल भाग रहा है, तो देन यू रियलाइज यार ये तो सिक्सटी फाइव है, मैं तो साला तभी फोर्टीज में था।
मोटिवेशन। हाँ।
तो उसको पूछता था कि आप क्यों दौड़ रहे हो, बोलते ऐसे ही मैं रिटायर हो गया। तो फिर देन यू सर आप टेन किलोमीटर्स कितने भी रन करते हैं सर? बोलते मैं एक घंटे में भागता हूँ। ये एक घंटे में भागता है, मैं तो साला डेढ़ दो घंटे लेता हूँ।
हम्म।
So that became a motivation. So you started meeting lot of inspiring people. फिर वो आदत बन के एक लत लग गई fitness.
हम्म।
And then I ran my first half marathon. Half marathon is like twenty one kilometre.
हम्म।
So when you when you say to a common man 21 kilometre, पागल हो बोले 21 किलोमीटर क्यों भागता है इतना करके, हेल्थ के लिए तो एक आध किलोमीटर भागा तो भी good enough, but it becomes a craze, you know.
बहुत ज्यादा लगता है, राइट। हाँ। Hmm.
Then the full marathons happen, 42 kilometre भाग लिया Mumbai marathon, and that marathon culture was building up. And then, uh, बोलते हैं ना कि व्हेन हर एक स्पोर्ट्स में हर एक लाइक पॉडकास्टिंग है तो फिर there is an icon for all of us, like you will be having a idol कि मेरे को जो रोगन या इसके जैसा, you know.
hmm. हम्म।
Uh, so similarly marathon race में there is an iconic race, अगर वो आपने भाग लिया तो people will say that you are a serious runner, मतलब आपको उसके बाद कोई लाइटली नहीं लेगा।
हम्म। हम्म।
सो ऐसी एक रेस है, it's called Comrades marathon which happens in South Africa, and that's a 89 kilometres run, Durban से मैरिसबर्ग बोल के।
hmm. ओहो।
मुझे क्या इंटरेस्ट किया कि, uh, distance and all is fine, what interested me is again a फौजी थिंग, यू नो।
हम्म।
सो ये रन चालू हुआ था वर्ल्ड वार वन के बाद, जो भी साउथ अफ्रीकन सोल्जर्स थे जिसकी डेथ हो गई थी या फॉलन इन लाइन, उनके दोस्तों ने स्टार्ट किया था कि टू, टू रिमेंबर देम।
हाँ। हम्म।
एक दिन वो लोग डरबन से भागे, बोला जितना होता है जहाँ तक जाते हैं, तो that particular city was 89 kilometre, and they started running every year on that day, that became a tradition, you know.
hmm. hmm.
So मेरे लिए वो एक इम्पॉर्टेंट था फौजी लीनिएज, बोला कि देखते, and it is tough, it is brutal, you have to train, run.
hmm. यहाँ से लोनावला से थोड़ा पहले।
हाँ, और हम लोग ट्रेन करने लोनावाला ही जाते थे।
<laughs> हाँ।
सो फॉर दैट 96 किलोमीटर का, अ, 89 किलोमीटर का ट्रेनिंग के लिए you have to train for 4 months.
Hmm.
And as a, we are not professionals, देखो अपन तो कैसे कि ऑफिस जाते हैं, पेरेंट्स भी है, न्यूट्रिशन भी अपना लिमिटेड है अपने हिसाब से, we are not professional sport, so you have to balance so many things.
शरीर जवाब दे देगा। हाँ।
But मज़ा है, मज़ा वही है कि how challenging, uh, you know the पूरा एनवायरनमेंट है and how you push the limit.
हाँ। पुशिंग द लिमिट।
So used to train in Lonavala, रात को भागते थे क्योंकि सुबह ट्रैफिक होती थी, रात को 12 बजे run 60 kilometre in that jungle, you know, road पे खाली खाली रोड होता है।
हम्म।
Uh, so yes, I trained for that. And, uh, so you are not officially part of Indian team, but, uh, you go there, when you go there everyone refer to you as India, you know, team India बोलते हैं।
हाँ।
तो you get to carry that flag. Then unofficial AFI permission देता है, we make our T-shirts, Indian T-shirt.
हम्म।
So you get that feeling of representing India unofficially.
India. Hmm.
But जब वहाँ भागते it's like a carnival, you know, people are on road, ताली बजा रहे, कोई बियर पिला रहा है बीच में लाके, पियो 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 करके।
hmm. हाँ, हाँ। <laughs>
एंड इंडियंस को बहुत रेस्पेक्ट है साउथ अफ्रीका में।
हाँ।
And there, uh, there are 12 cut offs, हर स्टेज पे कट ऑफ है, you have to finish certain kilometres in.
So that was that motivation you know to run, क्योंकि लोग, कुछ लोग मुझे बोले थे देख के मेरा शरीर और स्ट्रक्चर ये सब होएगा नहीं करके, हाँ बहुत थिन लोग।
हाँ, बहुत थिन लोग चाहिए मैराथन्स के लिए।
देन आई वाज लाइक यार फौजी हूँ, किया है पहले ये सब ना, तो अभी ठीक है सिविलियन बन गए, एक्स कोशिश करने में क्या कर।
यही तो फ्यूल, यही तो फ्यूल है जो 80 किलोमीटर लेके चलेगा।
And correct, that happened first time I ran in 2019।
<laughs> हम्म।
So पहला अप होता है from Durban to Maritzburg, it's like ऐसे ऐसे, and for you to complete that cycle second year फिर जाके आपको डाउन भागना होता है वहाँ से यहाँ।
हाँ।
So when you do that up and down दो साल, तो you get that completion medal, it's called back to back, and you finish that circle.
हाँ। So it's 89 up and 89 down.
हाँ, 89 up and 89 down, so each year.
Okay. Hmm.
लेकिन क्या होता है कि one year you do and then next year अपने लिए बहुत सारी चीज़ें चीज़ें चेंज हो जाती है ना।
Changes आ जाते हैं, राइट, राइट।
कोविड हो गया, प्रायोरिटीज चेंज हो गया, वेदर टू यू नो अब ये इंटरेस्ट रखता है क्या तुम्हारे लाइफ में।
प्रायोरिटीज चेंज हो गया। हाँ। Because you also have to prepare like 3-4 months.
Exactly, prepare again for 4 month.
हाँ।
But फिर मुझे कोविड, ये चिकन गुनिया सब हो गया था इन दैट 2019 में I ran, then all this things happened, Covid and all, the race also got suspended.
हाँ।
Then 23 में मैं बोला यार इतना सब फिजिकली हो गया डैमेज, कोशिश करते हैं फिर से एक बार।
हाँ।
मज़ा वही है ना कि जब बदन साथ नहीं देता है, एवरीवन से कि नहीं होगा, बोलते कि अब इसको बीट करो फिर से।
हाँ। हाँ। फिर भी करना है। हाँ।
So I trained again this year.
हाँ।
So on June 11th I completed again. So I did twice up and down.
oh. hmm.
So वो है, it keeps you healthy.
Hmm.
So that was my marathon story.
It's like, uh, so there's this guy, I don't know if you've heard of him, like David Goggins, his philosophy, right?
हाँ, डेविड गॉगिन्स बाबा,
कि पेन में मजा ढूंढो, pleasure.
पेन में मज़ा आता है, वो तो अल्टीमेट है।
And I think like that's, uh, it is very true कि like once you start working out or once you start doing marathons, endorphins, endorphins are highly addictive, right?
Exactly, correct,
The feeling that you get after completing your goal or target, तो दो तरीके से, एक तो लाइक आपके, आपके बॉडी में एक अलग सा एनर्जी डाल देता है, और दूसरा you also get like that serotonin rush कि मैंने कुछ अचीव किया, you know, and that helps to balance not only your health but also your self esteem as a person.
correct, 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 very true.
So I think मैं तो यही कहता हूँ कि होलिस्टिकली अगर आपको एक सक्सेसफुल इंसान बनना है या फिर एटलीस्ट अच्छा फील करना है, like self, self confidence, self esteem अपनी बढ़ानी है, तो I think exercise should be a part of everybody's life.
Exactly, exactly. वो तो मैं इसलिए मैं whenever I go for talk या कहीं पे, क्योंकि अभी लोग सुनते हैं ना, एटलीस्ट थोड़ा ध्यान देते हैं, तो चलो कुछ तो बोल रहा है, क्रेडेंशियल्स कुछ तो।
हाँ, हाँ,
I always tell all the youngsters and irrespective of whatever age you are कि ना 20 मिनट ना अपने लिए 20 मिनट दिन का निकाल, you have to be selfish.
Right,
आपके घर पे unless it is a worst situation जहाँ कोई कुछ होता हो तो देन इट्स फाइन, नहीं तो forget about everyone in your house, 20 minute अपने लिए नहीं दोगे।
हाँ, हम्म,
If you don't love yourself, nobody is going to love you, you know, like बोलते हैं ना।
right.
So
I think it sets the tone as well कि how you treat yourself here, that is how you will treat yourself everywhere.
exactly,
कि मैंने बहुत बार ये भी नोटिस किया है कि हमारे डाइट का कंट्रोल भी हमारे एक्सरसाइज में होता है।
very true,
So for instance, if you are not working out, you will eat anything.
सही बात है। Anything.
But if you start working out, you will also make sure you're getting proper rest. You'll also make sure you'll get, तो आपका पूरा लाइफ प्रॉपर बैलेंस में आ जाता है।
Very true.
एंड प्लस यहाँ पे जो आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ रहा है कि मैंने आज डिसाइड किया था कि ये मैं करूंगा और मैंने किया, so that will power also helps you in other places in life.
सही बात है एकदम। Very true, very true, very true,
Your like will power is like a muscle, you know, so it, the more you train, the more it becomes stronger for other things in life as well.
very true.
Okay, sir, so very good insights. Like हम तो ये मिलिट्री ये सबसे काफ़ी कट ऑफ रहते हैं, we civilians, so great insights.
Correct, correct, correct.
I think viewers would also appreciate ये सारे insights आपने शेयर किए हमारे साथ। So thank you so much for coming to the show, sir, and showering some knowledge.
Thanks, thanks Gaurav. Uh,
And it was a pleasure to talk to you. Uh, hopefully future में कोई और कॉन्वर्जेशन के लिए भी हम वापस से podcast में मिले।
पक्का पक्का Gaurav.
And thank you so much for coming to the show.
Thanks, thanks Gaurav, and uh, much appreciated uh, to you and your entire team uh, for inviting. And trust me, hundreds of podcasts, uh, काफ़ी channels पे मैंने podcast किए, but this was a different conversation, you know. ये conversation मैंने बचा के रखा था for uh, my channel for when I speak, but uh, it has to come out, and what a good way.
<laughs>
Like uh, thanks to thanks to Ankur and thanks to everyone.
So absolutely. So, so,
Uh,
so guys, you can follow sir as well.
yes. So yeah, you can give me a, so my uh, channel, YouTube channel is called Fauji Talks.
So, uh, please your channel's name.
Uh, yeah. So you know you can follow that.
Yeah. So for, for more military perspectives, military stories, and, uh, interviews and marathoner mindset as well.
Yes, definitely. Lot of interviews there of the veterans. Marathoner mindset.
<laughs>
And I'm on Instagram as Bijay Nair. So thanks, Gaurav, and keep, uh, keep growing. Uh, you're doing wonderful. Yeah. And, uh, you know, when I came to know about your work, it is amazing, you know, what you are doing. So thank you so much again.
Thank you, sir. Jai Hind.
Jai Hind.